वीडियो का टाइम देख के धक्का लग गया क्या? पर फिक्र नहीं करनी है क्योंकि ये वीडियो आपको लगभग 15 से 20 मार्क्स दिलाने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले अपने सब्जेक्ट Biochemistry के Unit 3 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, तो ये हमारी जो पूरी की पूरी वीडियो है ना, इसमें कंप्लीट Unit 3 मिलेगी और ये ना आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि देखो एक ही वीडियो में आपको सारे के सारे टॉपिक मिल जाएंगे जो इंपॉर्टेंट वाले हैं। तो इस पूरी वीडियो को आप अच्छे से करके जाओ, रफ नोट्स बनाओ, फेयर को ये आपको मिल जाएंगे, तो सारा कुछ आप देख के जाओ और एग्जाम में भाई फोड़ कर आओ अच्छे से। तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे अपने दो चैप्टर, यानी कि देखो Unit 3 में दो चैप्टर हैं। पहला हमारा रहेगा Lipid Metabolism वाला और दूसरा हमारा रहेगा Amino Acid Metabolism का। तो अभी हमने जो अपने Biochemistry के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज बना दी है, पूरे सभी सेकंड semester के हो गए हैं। तो इसके Unit 3 अगर आप देखोगे तो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसमें क्वेश्चन जो हमारे जैसे ketone bodies वाला, उसकी formation, यूटिलाइजेशन और fatty acid की beta-Oxidation और इसकी De novo synthesis और urea cycle, उसके सिग्निफिकेंस डिसऑर्डर हो गए, फिर Lipid Metabolism के कुछ डिसऑर्डर्स हो गए और इसके बाद हमारे यहाँ Amino Acid Metabolism के तीनों ये फंक्शन हो गए और cholesterol वाले, ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपको जो है इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो देखो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आपको पूरा देखना है भाई, थोड़ा सा स्पीड वगैरह बढ़ा सकते हो, बाकी अगर आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो पूरी वीडियो के साथ देखने में तो इसके टाइम स्टैम्प भी हम आपको दे देंगे, यानी कि जो टॉपिक जिस टाइम पर होगा उससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाएगी। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर ये Lipid Metabolism, Amino Acid Metabolism ये है क्या और आखिर इसकी जरूरत क्यों पड़ रही है भाई, आखिर ऐसा कुछ हो ही क्यों रहा है। तो देखो आपने क्या देखा था कि हमारी मान लो ह्यूमन बॉडी है और हम कोई भी खाना पीना खाते हैं वो हमारी बॉडी में जाके क्या है ब्लड के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है और हमको जो है कुछ इस तरह मिलता है, यानी कि कुछ पार्ट हमें कार्बोहाइड्रेट्स का मिलेगा, वैसे सबसे ज़्यादा इसी का मिलता है, फिर हमें कुछ लिपिड्स में मिलेगा, कुछ Amino Acids में मिलता है, कुछ प्रोटीन्स में मिलता है। और आप लोगों ने सुना भी होगा, अगर आपके आस पड़ोस में कोई अगर जिम वाला बंदा होगा ना, वो जरूर कर रहा होगा, नहीं भाई इसमें फैट बहुत है, नहीं भाई इसमें लिपिड कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा है, नहीं भाई सिर्फ प्रोटीन प्रोटीन खाना है, ये भाई प्रोटीन शेक पीते हैं डायरेक्टली। तो ये सारी बातें आपने बहुत सुनी होगी। तो यहाँ पे आप क्या समझ रहे हो कि जो भी खाना पीना आप खाते हो उसमें भाई हमारा जो फूड है एक तरह से इस तरह क्लासीफाई हो जाता है। तो सबसे पहली यूनिट में आपने क्या पढ़ा था, सॉरी सेकंड यूनिट में कि कार्बोहाइड्रेट, पहली में आपने सबका इंट्रो पढ़ा था, सेकंड में आपने कार्बोहाइड्रेट्स की Metabolism पढ़ी थी, यानी कि कार्बोहाइड्रेट्स हमारी बॉडी में जाने के बाद एनर्जी हम लोगों को कैसे प्रोवाइड करता है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं इस यूनिट में, लिपिड्स और अमीनो एसिड की Metabolism. अब ये होता क्यों है, तो देखो आपको बताया कि जो कार्बोहाइड्रेट्स है वो हमारा प्राइमरी सोर्स है, यानी कि हमारी बॉडी में जाके एनर्जी प्रोवाइड करता है। लेकिन अगर किसी वजह से ये कार्बोहाइड्रेट्स हमारी बॉडी में नहीं पहुंच पाता, भाई कमी हो गई, किसी को डायबिटीज़ हो गया, भाई ग्लूकोज मतलब पहुंच नहीं पा रहा है, किसी को खाना पीना नहीं मिल रहा, बहुत सारे रीजन हो सकते हैं कि उसकी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट्स की कमी हो गई या कोई बंदा कमी खा रहा है, तो उस केस में क्या होगा कि हमारे ऊपर वाले ने बहुत ही खूबसूरत से यहाँ पे मतलब साइट Metabolism दे रखे हैं, वो हमारे हैं लिपिड्स और Amino Acid Metabolism. अब ये एक्चुअल में क्या करते हैं ना, ये क्या करेंगे, ये हमारी बॉडी में जाके ऐसी इमरजेंसी कंडीशन में क्या करेंगे, एनर्जी को बनाएंगे, यानी कि हमें भाई मरने नहीं देंगे और हमारी बॉडी में ये अल्टरनेट तरीके हैं जिसकी वजह से हमारी बॉडी में एनर्जी बनती है।
तो यहाँ पे जो Lipid Metabolism है, इसमें हम ये जानेंगे कि जो लिपिड्स हमारी बॉडी में आया, इसके द्वारा हमारी बॉडी में एनर्जी कैसे बनती है, क्योंकि भाई लिपिड्स भी आ रहा है, amino acids भी आ रहे हैं, प्रोटीन्स भी आ रहे हैं, तो इनका कुछ ना कुछ तो काम है ना। तो लिपिड के द्वारा भी हमारी बॉडी में एनर्जी मिलती है और अमीनो एसिड से भी हमारी बॉडी में एनर्जी बनती है। अब कैसे बनती है वो हम यहाँ पे डिटेल्स में समझने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं Lipid Metabolism के बारे में। तो सिंपल पहले लिपिड्स के बारे में अगर बात करें तो लिपिड्स हमारा एक ग्रीक वर्ड होता है लाइपोज, उससे निकला हुआ है, जिसका मतलब होता है फैट। अब फैट तो आप सभी लोग जानते होंगे, वैसे मेनली मोटापा बोलते हैं, लेकिन फैट का असली मतलब क्या है कि ये हमारा एक ऐसा सब्सटेंस है, ऑर्गेनिक वाला है, जो मेनली क्या करना हमारी बॉडी में यानी कि हमको फुला रहा है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा एक्सेस में एनर्जी दे रहा है जो हमारे बॉडी को नहीं चाहिए और हम लोग मोटे वगैरह हो जाते हैं। तो लिपिड्स एक्चुअल में क्या होता है कि लिपिड हमारा एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो किन किन से मिलकर बना है। एक हमारा उसमें होता है फैट, जिसको हम fatty acid बोलते हैं, और एक हमारा होता है अल्कोहल। यानी कि जब अल्कोहल और fatty acid मिल जाते हैं तब ये मिलकर क्या बनाते हैं, हमारा लिपिड बनाते हैं। बाकी ये लिपिड्स जैसे हमारा ट्राइग्लिसराइड हो गए या फॉस्फोलिपिड्स हो गए, fatty acids हो गए। अब अगर आपको याद हो तो जैसे हमारी पूरी बॉडी है उसकी जो सेल मेम्ब्रेन है वो भी हमारी बाई लेयर ऑफ फॉस्फोलिपिड्स की बनी होती है। तो फॉस्फोलिपिड्स भी हमारे क्या है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। ऐसा नहीं है कि भाई ये ज़रूरत ही नहीं है, लिपिड्स वगैरह फैट है, सबकी जो है हमारी बॉडी में ज़रूरत होती है। अब देखो जहां भी वर्ड आपको Metabolism दिखता है, इसका क्या मतलब होता है कि वहां पे उसकी Catabolism और एनाबॉलिज्म हो रही है। यानी कि सिंपल क्या है कि मान लो लिपिड के बारे में है तो यहाँ पे एक तो लिपिड बन रहा होगा, दूसरी तरफ लिपिड हमारा टूट रहा होगा। तो यहाँ पे मेनली हमने क्या देखा कि जो हमारा लिपिड्स है वो fatty acids और अल्कोहल से मिलकर बनता है। तो यहाँ पे जब लिपिड्स की Catabolism होती है, यानी कि जब लिपिड टूटेगा तो वो हमारा fatty acid में वही बनेगा, क्योंकि जिससे बना है उसी में टूट जाता है। तो जब ये fatty acid में बनता है तो fatty acid क्या करेगा, आगे जाके अपनी beta-Oxidation कराएगा और इस beta-Oxidation के बाद हमको क्या है ढेर सारी एनर्जी देखने को मिलती है। लिटरली बहुत बहुत ज़्यादा एनर्जी मिलती है। यानी कि अपने आपने कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह देखे होंगे तो लगभग 30 एटीपी मिल रही थी हमारी सिट्रिक एसिड साइकिल में। लेकिन जब हमारी fatty acid होती है ना beta-Oxidation, अगर मैं आपको एक नज़र दिखाऊं यहाँ पे, तो यहाँ देखो कितनी एटीपी मिली, 129 एटीपी। तो आप समझ सकते हो कि fatty acid से हमको कितनी ज़्यादा एटीपी देखने को मिलती है। तो ये हमारा लिपिड का Catabolism है। और अगर यहीं पे क्या है लाइपोजेनेसिस कर दो, यानी कि इसमें formation ऑफ लिपिड होगा जो fatty acid और अल्कोहल से मिलकर बनता है, तो वो हमारा हो जाएगा इसका एनाबॉलिज्म। लेकिन हमारे सिलेबस में जो है मेन टॉपिक क्या दे रखा है, इस fatty acid से वही हम एनर्जी कैसे बनाएं। तो इसको बनाने के लिए हमें beta-Oxidation की जरूरत होती है। तो यहाँ पे मेन हमारा टॉपिक क्या दे रखा है पूरे सिलेबस में और हमारे पूरे के पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में क्या है, explain beta-oxidation of saturated fatty acid and de novo synthesis of fatty acid. यानी कि दोनों ही केस में क्या है हमारे fatty acids के बारे में बात की जा रही है, जो हमारा क्या है लिपिड से ही टूट कर बना है। यानी कि डायरेक्टली बोला जाए तो fatty acid एक तरह से हमारा लिपिड का ही क्या है पार्ट है, या हम उसको सिंपली लिपिड भी बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ एग्जाम्पल में भी मैंने क्या है लिपिड्स में fatty acid डाला हुआ है, क्योंकि कई जगह fatty acid को डायरेक्टली लिपिड्स भी बोल देते। तो अब अगर बात करें fatty acids के बारे में तो देखो fatty acids एक्चुअल में क्या होते हैं, these are monocarboxylic acid with aliphatic carbon chain mainly obtained from breakdown of lipid. यानी कि लिपिड्स आपको पता है लिपिड वही fatty acid से मिलकर बना है, तो जब लिपिड्स का ब्रेकडाउन होता है तो हमको जो है fatty acid देखने को मिलते हैं। बाकी भाई एसिड है तो यहाँ पे लास्ट में कुछ ना कुछ हमारा एसिडिक कंपाउंड होना चाहिए, तो यहाँ हमारा होता है कार्बोक्सिलिक एसिड। यानी कि अगर आप सिंपली यहाँ पर देखोगे तो ये देखो, ये हमारा लिपिड्स है और सिंपल लिपिड है, जब हमने लिपिड वाला पार्ट कवर किया था फर्स्ट यूनिट में, वो वाला ये। तो लिपिड्स हमारा मेनली fatty acid और अल्कोहल से मिलकर बनता है। और यहाँ पे देखो ट्राइग्लिसराइड पूरा का पूरा बन गया। तो fatty acid में मेनली क्या है, एक एसिड होता है carboxylic acid, C O O H, यानी कि सी डबल ओ एच होता है हमारा। तो ये पूरा कार्बोक्सिलिक एसिड हो गया। तो यहाँ आपको क्या समझ आ रहा है, बस इतना सी बात यहाँ पे समझनी है कि fatty acid मेनली हमारा क्या है, लिपिड्स के ब्रेकडाउन से बनता है और इसमें एक हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड होता है, बाकी एक हमारी कार्बन चेन होती है। तो यहाँ देखा जाए ये आर हमारी क्या है, एक कार्बन चेन है। अब इसमें कितने भी कार्बन हमारे लग सकते हैं, दो तीन चार जो भी है हमारे कार्बन यहाँ लग सकते हैं। तो सिंपल समझ गए। अब fatty acid हमारे दो टाइप्स के होते हैं, एक हमारे saturated fatty acid है, एक अनसैचुरेटेड है। सैचुरेटेड का सिंपल फंडा क्या होता है कि इसमें सिंगल बॉन्ड हमारे अवेलेबल होते हैं, तो ये सैचुरेटेड है। और अनसैचुरेटेड मतलब होता है कि यहाँ डबल और ट्रिपल बॉन्ड होते हैं। तो अगर कोई भी हमारे fatty acid में डबल बॉन्ड प्रेजेंट है कोई फंक्शनल ग्रुप के साथ या कैसे भी, तो हमारा अनसैचुरेटेड हो जाएगा। अब जो हमारा मेन सिलेबस है उसमें हमको सिंपल saturated fatty acids के बारे में पढ़ना है। तो अब हमारा जो मेन और फर्स्ट टॉपिक आता है, जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्या आता है यहाँ, beta oxidation of saturated fatty acid. अब देखो अगर एग्जाम में आता है तो आपके लिए यही क्वेश्चन आएगा डायरेक्टली कि write the note on beta oxidation of saturated fatty acid या फिर De novo synthesis. तो अगर ये आता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि डायरेक्टली यहीं से स्टार्ट करोगे, आपको थोड़ा बहुत जो है अगर भाई दस नंबर में आता है उस नंबर के अकॉर्डिंग आप थोड़ा बहुत fatty acids के बारे में लिख देना, लिपिड्स के बारे में थोड़ा डिफाइन कर देना। अगर आप ऐसे करके लिखोगे ना तभी आपका बल्क बढ़ेगा और एग्जाम वगैरह बढ़ेगा, वो मतलब पेज वगैरह आपके बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अगर बात करें तो देखो मैंने आपको क्या बताया कि जैसे लिपिड्स हमारा है वो fatty acid और लाइपो मतलब इससे बनता है, fatty acid में टूट गया। अब ये fatty acid से अगर हमें एनर्जी बनानी है तो beta-Oxidation में जाना होता है। अब ये एनर्जी बनती कैसे है, तो अगर beta-Oxidation इसी प्रोसेस को हमें पढ़ना है, इसको अगर थोड़ा सा और डिटेल्स में देखो तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो हमारा fatty acid है ना, इसमें ढेर सारी रिएक्शन होने के बाद एट लास्ट में fatty acid हमारा किसमें कन्वर्ट हो जाता है, एसिटाइल कोएंजाइम ए। और अगर आपको याद हो जब आपने वो वाला मतलब अपना पढ़ा होगा सिट्रिक एसिड साइकिल, तो जो एसिटाइल कोएंजाइम ए है ये हमारा प्रीकर्सर होता है जो आगे जाके क्या करेगा, रेब साइकिल या इसको सिट्रिक एसिड साइकिल बोल सकते हैं, उसमें जाएगा। और सिट्रिक एसिड साइकिल से हमको जो है लगभग तीस एटीपी जो है पूरी देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पे क्या देखा, वैसे मतलब चौबीस होती हैं और मिला दो तो ट्वेंटी फोर एटीपी हमें लगभग जो है एसिटाइल कोएंजाइम हमारा रेब साइकिल में जाएगा तब हमको जो है देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पे fatty acid से एक्चुअल में बन कैसी रही है, तो fatty acid सिर्फ हमारा जो है एसिटाइल कोएंजाइम ए बना रहा है और ये क्या करेगा फर्दर आगे जाके रेब साइकिल में जाएगा और वहां से हमको जो है एटीपी जनरेट होगी। और ये भी एटीपी कैसे जनरेट होती है, अगर आपने और डिटेल्स में पढ़ा होगा तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन होता है जो हमारे एनएडीएच और हमारे एफ ए डी एच टू को कन्वर्ट करता है एटीपी के अंदर। तो ये सब चीज़ें आप ऑलरेडी जो है यूनिट सेकंड में पढ़ चुके हो, इसीलिए भाई कहते हैं कि अगर आप सीरियल वाइज चलोगे ना, पहले आपने यूनिट वन देखी, फिर टू देखी, फिर थ्री देखी, तो आपको ज़्यादा अच्छे से जो है समझ आएगा। तो अब आप इस पूरी प्रोसेस के बारे में क्या समझे कि ये हमारी एक पाथवे है जिसमें क्या हो रहा है कि जो हमारा fatty acid है वो एसाइल कोएंजाइम ए और एसिटाइल कोएंजाइम ए में टूट जाता है, कन्वर्ट कर देता है। और ये एसिटाइल कोएंजाइम ए क्या करता है, ये हमारा सिट्रिक एसिड में जाएगा और वहां जाके अपनी एनर्जी जनरेट करता है। ठीक है, सिंपल बात है। बाकी ये पूरा जो प्रोसेस है वो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है।
अब ये हमारी तीन स्टेजेस में डिवाइडेड होती है। सबसे पहली स्टेज आती है activation of fatty acid in the cytosol, यानी कि सबसे पहले साइटोसोल के अंदर हमारा fatty acid एक्टिवेट होता है। उसके बाद ये एक्टिवेटेड fatty acid है वो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाएगा, क्योंकि ये जो हमारी पूरी रिएक्शन है या जो पूरा पाथवे हमारा होता तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर है, तो साइटोसोल में ये एक्टिवेट होगा, उसके बाद ये हमारा माइटोकॉन्ड्रिया में जाएगा और उसके बाद यहाँ पे मेन जो beta oxidation है जिसके बाद हमें एसिटाइल कोएंजाइम ए मिलेगा वो हमारी कहाँ पे होगी, देन माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होती है। तो चलो एक एक करके तीनों स्टॉप के स्टेप के बारे में समझ लेते हैं। और आपको जब एग्जाम में लिख के आना है तो आपको इसी तरह लिख के आना है, आप ये पूरा लिख के आ जाओगे आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। सबसे पहले बात करें एक्टिवेशन ऑफ fatty acids के बारे में, तो देखो fatty acid जो हमारा होगा वो सबसे पहले एक्टिवेट किसमें होगा, एसाइल कोएंजाइम में। याद रखना एसिटाइल कोएंजाइम ए और एसाइल कोएंजाइम ए ये दोनों अलग अलग है। तो सबसे पहले जो हमारा fatty acid है वो एसाइल कोएंजाइम ए में कन्वर्ट हो जाता है in the presence of enzyme thiokinase. इसी तरह आपको लिख के आना है। तो मान लो ये हमारा fatty acid है और यहाँ पे क्या होगा, ये हमारा दो स्टेप में कन्वर्ट होता है। सबसे पहले यहाँ पे एक एटीपी यानी कि एक एनर्जी हमें देनी पड़ेगी, कंज्यूम करनी पड़ेगी। उसके बाद ये हमारा बनता है यहाँ पे एसाइल एडिनाइलेट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक हमारा कोएंजाइम में जोड़ा जाएगा और यहाँ पे फिर से हमारी एटीपी एनर्जी यूज होगी और उसके बाद हमारा फाइनली यहाँ पे क्या बनता है, एसाइल कोएंजाइम ए। यानी कि सिंपल यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे fatty acid से हमारा एसाइल कोएंजाइम ए बना और इसी एसाइल कोएंजाइम ए को हम एक्टिवेटेड फॉर्म बोलते हैं fatty acid की, यानी कि fatty acid का ही एक ये एक्टिवेटेड वर्जन है, कुछ भी अलग चीज़ नहीं है, ठीक है। तो ये टू स्टेप रिएक्शन थी, fatty acid और एटीपी रिएक्ट करके ये बनाते हैं, उसके बाद ये हमारा कंबाइंड होता है कोएंजाइम ए के साथ में और हमारा एसाइल कोएंजाइम ए बनाता है। कोई दिक्कत नहीं है, समझ गए। fatty acid से बना एसाइल कोएंजाइम, यानी कि सिंपल लिख दो fatty acid से हमारा क्या बना, एसाइल कोएंजाइम ए बना और ये एक एक्टिवेटेड फॉर्म है। अब हमें क्या करना है, इस वाला ये जो एक्टिवेट हो गया इसको हमें क्या करना है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर लेके जाना है, क्योंकि ये जो अभी हमारी रिएक्शन हुई ये कहाँ पे हुई है, साइटोसोल के अंदर हुई है, ठीक है। तो ये रिएक्शन दो चीज़ों में, दो बार में होती है, साइटोसोल यहाँ पे हो गई, अब इसको अंदर माइटोकॉन्ड्रिया में लेके जाना है। अब देखो यहाँ पे मेन प्रॉब्लम पता है क्या आती है, ये जो हमारा एसाइल कोएंजाइम है ना, ये हमारा इम्परमेबल होता है माइटोकॉन्ड्रिया में जाने के लिए। यानी कि मैंने यहाँ पे क्या बोला कि हमारा जो सेकंड स्टेप है ना वो यही है कि हमें जो एक्टिवेटेड हमने fatty acid किया है उसको माइटोकॉन्ड्रिया में लेके जाना है, जिससे हमारी आगे की प्रोसेस हो। लेकिन ये अपने आप जो है माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं जा सकता। उस केस में क्या होता है यहाँ पे कि माइटोकॉन्ड्रिया खुद हेल्प करता है। वो क्या करता है, वो अपने एक कैरियर सिस्टम होता है जिसका नाम क्या है, कार्निटिन। वो अपने इस कार्निटिन को यहाँ पे भेजेगा साइटोसोल के अंदर, जो यहाँ पे आएगा। देन क्या करेगा, साइटोसोल के अंदर जो हमारा सेल्स होता है ना, जैसे साइटोसोल अगर कंफ्यूज हो, मान लो ये हमारा पूरा का पूरा सेल है और इसके अंदर हमारे ढेर सारे पार्ट, जैसे ये माइटोप्ला माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, ये राइबोसोम है, ये न्यूक्लियस है, तो जो भी पूरा बाकी का एरिया होता है ये पूरा का पूरा हमारा क्या है, साइटोसोल कहलाता है, यानी कि पूरा, और जो लिक्विड वाला पार्ट है उसको हम साइटोप्लाज्मा कहते हैं। तो जो हमारी मेन रिएक्शन है वो यहाँ पे स्टार्टिंग हमारी साइटोसोल में होती है, उसके बाद मेन रिएक्शन हमारी माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाके होनी होती है। तो ये जो एसाइल कोएंजाइम है ये माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं जा पा रहा है, ये प्रॉब्लम है। तो उसके लिए माइटोकॉन्ड्रिया का एक एंजाइम मान लो कार्निटिन है, वो यहाँ पे आएगा और कार्निटिन क्या करेगा, इस एसाइल कोएंजाइम ए के साथ यहाँ पे क्या है, रिएक्शन करेगा, और इन दोनों को रिएक्ट करने के बाद क्या है, एसाइल कार्निटिन, यानी कि एसाइल कार्निटिन हमारे यहाँ पे फॉर्म हो गया और जो कोएंजाइम ए है वो हमारे यहाँ पे बाहर निकल जाएगा। और इसको परफॉर्म कराने के लिए हमारा जो एंजाइम यूज हुआ है उसका नाम क्या है, एसाइल ट्रांसफेरेज वन।
एसाइल ट्रांसफेरेज। अब देखो ट्रांसफेरेज मतलब क्या होता है, किसी को ट्रांसफर एक तरह से करने वाले एक जगह से दूसरी जगह, तो यहाँ एसाइल ट्रांसफेरेज वन है जिसने इसको क्या किया, ट्रांसफर करने में हेल्प की। अब ये जो एसाइल कार्निटिन है ना, ये इजीली यहाँ पे आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मेन क्या है, कार्निटिन है, और कार्निटिन तो भाई माइटोकॉन्ड्रिया का पार्ट है, तो वो इजीली यहाँ से वहाँ जो है अप डाउन कर सकता है। तो एसाइल कार्निटिन हमारा जो है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर आ जाएगा। लेकिन हमको किसकी जरूरत है, हमको तो जरूरत है एसाइल कोएंजाइम के की। तो अब यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पे अगेन हमारे एक एंजाइम लगेगा एसाइल ट्रांसफेरेज सेकंड, और यहाँ पे हमारे जो कोएंजाइम ए अलग हो गया था वो फिर से यहाँ पे हमारे एक अटैच किया जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, एसाइल कार्निटिन का हमारा कार्निटिन फिर से अलग हो जाएगा और एसाइल कोएंजाइम ए हमारे यहाँ पे अलग हमको सेपरेट मिल जाएगा। अब ये जो कार्निटिन है वो फिर से हमारा साइटोसोल में जाएगा, नेक्स्ट एसाइल कोएंजाइम ए को लेके आएगा और अपनी इस तरह साइकिल चलाता रहेगा और हमारा जो एसाइल कोएंजाइम ए है वो यहाँ पे अंदर आता रहेगा। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर हमारा एसाइल कोएंजाइम ए यहाँ पे आ गया। अब आगे की प्रोसेस देखते हैं, ठीक है। अब हमारा थर्ड स्टेप होता है beta-Oxidation वाला। अब ये beta-Oxidation में मेनली अब क्या होगा, ये जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर आ गया, अब सारी रिएक्शन हमारी जो है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होने वाली है। अब ये जो हमारा एसाइल कोएंजाइम ए है ना, ये फर्दर क्या करता है, यहाँ पे धीरे धीरे समझ लो, ये हमारा कन्वर्ट होता है ट्रांस इनॉल कोएंजाइम ए में, और इसके लिए हमारा एंजाइम कौन सा लगता है, एसाइल कोएंजाइम ए डीहाइड्रोजनेज, ठीक है, एसाइल कोएंजाइम ए डीहाइड्रोजनेज। अब डीहाइड्रोजनेज लगा, अब देखो इनके मैंने जो रिएक्शन है ना, केमिकल कंपाउंड्स वगैरह, वो सब मैंने नहीं बनाए क्योंकि फिर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता भाई, आपको याद ही नहीं रहता। तो भाई थोड़ा सोचना भी पड़ता है कि आप याद कैसे कर सकते हो। तो ये केवल नाम है, अब ये याद ऐसे नहीं होंगे आप सोचो पढ़ रहे हो याद हो जाएगा, आपको नोटबुक पे बार बार लिख के देखने पड़ेंगे एक दो बार, और फिर एक दो बार बिना देखे लिखो, याद करो, एक दूसरे को सुनाओ, डिस्कशन करो, तब जाके आपको याद होगा कौन सा एंजाइम कहाँ लगता है, थोड़ा बहुत इसकी ट्रिक सीखो, तब जाके आपको थोड़ा बहुत होगा। तो एसाइल कोएंजाइम ए में हमारा एंजाइम लगेगा डीहाइड्रोजनेज और हमारा बन जाता है ट्रांस इनॉल कोएंजाइम ए। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो दो एटीपी हमारी कंज्यूम हो गई यहाँ पे, सॉरी यहाँ कंज्यूम नहीं हुई है बल्कि दो एटीपी हमको मिली है। अब देखो ये डाउट मैं आपका हमेशा के लिए क्लियर कर देता हूँ। अब देखो यहाँ पे क्या है, एफएडी है और यहाँ पे एफ ए डी एच टू है। तो अगर एफएडी से एफ ए डी एच टू बनता है या एन ए डी से N A D H, N A D H plus H बनता है, तो समझ लो कि यहाँ पे हमारी जो एनर्जी है वो कम रही है, यानी कि, अ, अर्न हो रही है, जनरेट हो रही है। लेकिन वहीं इसका उल्टा होता है, मान लो एफ ए डी एच टू से अगर हमें एफ ए डी मिले तो समझ लो एनर्जी हमारी कंज्यूम हो रही है। अब जैसे ए टी पी हमारा सबसे बड़ा होता है, अब अगर ए टी पी से हमको ए डी पी मिले या ए एम पी मिले तो समझ लो हमारी एनर्जी खत्म हो गई। लेकिन अगर हमारा ए डी पी से ए टी पी मिलता है तो यहाँ पे भी बढ़ रहा है, ये ट्राई है ये डाई है, तो हमारी एटीपी बनती है। इस तरह आप थोड़ा इसको याद कर सकते हो। तो एसाइल कोएंजाइम ए से जैसे हमारा ट्रांस इनॉल कोएंजाइम ए बनता है, यहाँ पे हमको जो है दो, मतलब एफ ए डी से हमारा एफ ए डी एच बनता है और एक एफ ए डी में दो एटीपी होते हैं, इसलिए हमको टोटल यहाँ पे दो एटीपी देखने को मिलती है। इसके बाद सेकंड स्टेप में क्या होगा, अब जो ट्रांस इनॉल कोएंजाइम ए है इसमें हमारा एंजाइम फिर से हाइड्रेटेज लगेगा और ये हाइड्रेटेज एंजाइम क्या करेगा, इसको beta hydroxy acyl coenzyme A में कन्वर्ट कर देगा। उसके बाद यहाँ पे फिर से हमें जो है एन ए डी एच की एक अर्निंग होगी और एक एन ए डी एच में हमारी तीन एटीपी होती है, तो यहाँ पे हमें तीन एटीपी मिल जाएंगी। और इसके बाद बीटा हाइड्रोक्सी एसाइल कोएंजाइम ए हमारा With the help of enzyme dehydrogenase की मदद से क्या होगा, बीटा कीटो एसाइल कोएंजाइम ए में कन्वर्ट हो जाएगा। अब देखो ये चीज़ें आपको थोड़ी याद करनी पड़ेंगी। अब अगर इनकी केमिकल रिएक्शंस होती, कंपाउंड्स होते, तो आपको उनको समझाने में ज़्यादा आसानी होती, लेकिन वो आपको याद नहीं होते, तो भाई थोड़ा बहुत आपको दिमाग लगाना ही पड़ेगा, यहाँ याद करना पड़ेगा। फिर हमारा जो बीटा मतलब बीटा कीटो एसाइल कोएंजाइम है, इसमें थायोलेज एंजाइम लगेगा और थायोलेज एंजाइम क्या करता है, इसकी ब्रेक डाउन कर देगा। तो जो हमारा बीटो बीटा कीटो एसाइल कोएंजाइम है, ये हमारा दो पार्ट्स में कन्वर्ट हो जाएगा, एक एसाइल कोएंजाइम ए बनेगा और एक एसिटाइल कोएंजाइम ए बनेगा। और अगर आपको फर्स्ट डेफिनेशन याद होगी तो मैंने क्या लिखा था, ये smaller unit of acetyl coenzyme A और एसिटाइल कोएंजाइम ए, यानी कि दो में टूटता है, एक हमारा होता है यहाँ पे एसाइल कोएंजाइम ए और एक होता है एसिटाइल कोएंजाइम ए। अब अगर आपको याद हो तो ये थर्ड स्टेप हमारा एसी एसाइल कोएंजाइम ए से शुरू हुआ था, तो ये वाला जो हमारा एसाइल कोएंजाइम है ये फिर से हमारा जो है यहाँ पे रिटर्न चला जाता है और फिर से इस वाले साइकिल में इस तरह से चलता रहता है, यानी कि इस पाथवे में इसका फिर से यूज हो जाता है। अब ये जो हमारा एसिटाइल कोएंजाइम है ये हमारा जाता है टीसीए साइकिल में, या इसको हम रैप साइकिल बोल सकते हैं, और वहाँ पे जाके हमारा ये एनर्जी को जो है जनरेट करता है। तो इस तरह हमारी beta-oxidation पूरी चलती रहती है। अब ये क्या कैसे हुआ, तो वही सारी बातें मैंने यहाँ आपके लिए लिख दी हैं। तो अगर एक बार पूरा रिवाइज करें तो ये तीन स्टेप में हमारी, मतलब ये मेन साइकिल थी जिसमें हमारा fatty acid था, उससे हमको एनर्जी जनरेट करनी थी, उसके लिए हमारा beta-oxidation होता था, और इस beta-oxidation में हमारा fatty acid टूट कर एसाइल कोएंजाइम ए और एसिटाइल कोएंजाइम ए बनता था। तीन स्टेप में हो रहा था। पहले हमारा ये एक्टिवेट हुआ, एक्टिवेट होकर एसाइल कोएंजाइम ए में बना साइटोसोल के अंदर, फिर एसाइल कोएंजाइम ए कार्नि, कार्निटिन की मदद से हमारा माइटोकॉन्ड्रिया में पहुंच गया, और उसके बाद ये beta-oxidation चली। पहले एसाइल कोएंजाइम ए से हमारा इनॉल बना, फिर हमारा बीटा हाइड्रोक्सी एसाइल बना, फिर कीटो एसाइल बना, फिर हमारे टूट के एसिटाइल कोएंजाइम ए और एसिटाइल कोएंजाइम ए दो में मतलब कन्वर्ट हो गया। उसके बाद ये वाला हमारा फिर से इसमें वापस चला जाएगा और एसिटाइल वाला है वो हमारा सिट्रिक एसिड की मदद से एनर्जी जनरेट करेगा। तो ये पूरा का पूरा हमारा था beta-oxidation of fatty acid, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप अच्छे से इसको जो है पढ़ लेना, ठीक है। अब इसके एनर्जेटिक्स के बारे में बात करें कि क्या क्या हमको कितनी इससे कमाई हुई, तो देखो एक और बात कि ये जो हमारे पाथ में है ना, जो यहाँ पे चल रहा है ये वाला जो पाथ है ये सेवन टाइम्स चलता है हमारा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, यानी कि इसकी सात साइकिल चलती है। और सात साइकिल का मतलब क्या है कि यहाँ पे ये हमको seven F A D S two देगा, सेवन एन ए डी एच देगा, यानी कि यहाँ पे ये सात बार चल रहा है तो एक बार में ये मिलेगा तो सात बार में इसकी सात मिलेंगी, इसकी सात मिलेंगी। लेकिन ये जो हमारा एसिटाइल कोएंजाइम ए है ना, ये हमें आठ बार मिल जाता है, क्योंकि भाई यहाँ पे पूरा चल रहा है, टूट रहा है, इसलिए ये हमारे यहाँ पे क्या है लगभग आठ बार हमको ये मिल जाता है। अब देखो सिंपल बात है कि एसिटाइल कोएंजाइम, अब चलो एक समझ लेते हैं। तो beta-oxidation हमने किया और हमको यहाँ पे सात साइकिल की और इससे हमें सात एफ ए डी ए मिले। एक एफ ए डी ए में हमारे दो ए टी पी होते हैं, जो जनरल वाला है हम उसी को मानते हैं, वन पॉइंट फाइव नहीं मानेंगे यहाँ, ठीक है। और जो सेवन एन ए डी एच मिले तो एक में तीन ए टी पी होते हैं, तो अगर इनको जोड़ेंगे तो इधर हमारी फोर्टीन ए टी पी और इधर हमारी ट्वेंटी वन ए टी पी। अब हमारी जो एट एसिटाइल कोएंजाइम ए बना, अब आपको बताया कि ये जो एट एसिटाइल कोएंजाइम है ये हमारी सिट्रिक एसिड साइकिल में जाएंगे, तो हमारी आठ बार जो है सिट्रिक एसिड साइकिल बनेगी और एक बार सिट्रिक एसिड में लगभग हमको जो है इनकी मदद से यहाँ बारह ए टी पी देखने को मिलेगी। तो जब टोटल की अगर यहाँ बात करें तो लगभग नाइन्टी सिक्स ए टी हमें जो है यहाँ पे टोटल देखने को मिलेगी इसकी मदद से। तो अगर टोटल देखा जाए और दो एटीपी हमने स्टार्टिंग में लगा दी थी एनर्जी, जो हमने यहाँ पे आपको क्या बताया था जब स्टार्टिंग की थी, एक एटीपी यहाँ लगा एक यहाँ लगा, तो दो एटीपी हमने यहाँ पे जो है यूटिलाइज कर दी थी। तो उनको हम यहाँ माइनस कर देंगे, भाई भेदभाव नहीं, माइनस कर दिया हमने इजीली। तो अगर टोटल देखा जाए तो लगभग जो है 129 एटीपी हमने जो है टोटल इस beta oxidation of fatty acid से जनरेट की हैं, जो काफ़ी ज़्यादा होती हैं। तो चलिए पहला टॉपिक आपका हो गया। अब सेकंड टॉपिक के बारे में बात करते हैं, de novo synthesis of fatty acid. अभी तो वीडियो काफ़ी लेंदी जाएगी क्योंकि भाई बहुत सारे टॉपिक भी है। अब देखो जो de novo synthesis of fatty acid है ना, ये एक्चुअल में क्या होता है कि अभी हमने क्या देखा था कि यहाँ पे जो fatty acid है वो हमारा टूट रहा था भाई, तभी तो टूट के हमारा एसिटाइल और एसाइल कोएंजाइम में कन्वर्ट हो रहा था, उसके बाद हमें एनर्जी मिल रही थी। अब लेकिन जो हमारा De novo synthesis है, इसमें वर्ड हमारा क्या आ रहा है, Synthesis आ रहा है। इसका मतलब क्या है कि अब इस प्रोसेस में क्या होगा, ये जो हमारा fatty acid है ये अगेन इन सब यानी कि जो भी रिएक्शन हमारी हुई इन सबसे वापस आके हमारा जो fatty acid है वो फिर से जनरेट होने वाला है, क्योंकि भाई fatty acid की कमी, यानी कि यहाँ पे देखो हमारी पूरी बॉडी ना भाई बहुत ही ज़्यादा सुंदर, इसमें सारा कुछ ब्यूटीफुली काम चलता रहता है। fatty acid टूटा, उसने एनर्जी बनाई, जो बचा हुआ बचा हुआ प्रोडक्ट है वो फिर से हमारा fatty acid में बन जाएगा, फिर fatty acid टूटेगा, फिर वो एनर्जी बनाएगा, फिर बचा हुआ वापस चला जाएगा। ग्लूकोज को ले लो, ग्लूकोज पायरुवेट बनाता है, पायरुवेट हमारा सिट्रिक एसिड बनाता है, फिर बचा हुआ पार्ट है फिर हमारा मतलब ग्लाइकोजन में स्टोर हो गया, फिर हमारा फिर से ग्लूकोज बन रहा है। इस तरह सारा हमारे बॉडी में चलता रहता है और हमारी बॉडी खुद ही जो है हर चीज़ों को चलाती रहती है। तो अगर आपको याद हो तो स्टार्टिंग में हमारा जो fatty acid था वो साइटोसोल में था, वहीं तो हम उसको एक्टिवेट कर रहे थे, then हम उसको माइटोकॉन्ड्रिया में लेके गए थे। तो यहाँ पे जो हमारी Synthesis होगी fatty acid की वो कहाँ होगी, साइटोसोल के अंदर होगी। और ये किससे होती है, हमारी एसिटाइल कोएंजाइम ए से। यानी कि अभी हमने क्या देखा कि हमारा सबसे लास्ट प्रोडक्ट क्या बन रहा था, एसिटाइल कोएंजाइम ए बन रहा था। तो हमारी जब शुरुआत होगी बनने की तो हमारा एसिटाइल कोएंजाइम ए होगा, उसी के द्वारा हमारा जो है fatty acid देखने को मिलेगा। बाकी जो fatty acid है ना, इसका एक मतलब मेन हमारा होता है Palmitic acid. तो Palmitic acid हमारा एक सिक्सटीन कार्बन का कंपाउंड है जो हमारे एक्चुअल में fatty acid ही होता है। तो यहाँ पर हम मेनली क्या करने वाले हैं, Palmitic acid को ही यहाँ पे बनाने वाले हैं, ठीक है। तो ये जो पूरी प्रोसेस है ये हमारी मेनली लीवर में होती है, यानी कि लीवर सेल्स का जो साइटोसोल वाला पार्ट है वहाँ होगी। बाकी कई जगह किडनी सेल्स में भी होती है, बाकी कुछ एडिपोज टिश्यू में भी देखने को मिलते हैं। बाकी जो मेजर fatty acid है वो हमारा Palmitic acid होता है, तो इसी को हम यहाँ बनाने वाले हैं। अब यहाँ पे इसके लिए हमें तीन चीज़ों की जरूरत होती है भाई fatty acid के लिए। क्या, एक हमें कार्बन चेन चेन चाहिए तो कार्बन एटम हमें एसिटाइल कोएंजाइम से मिल जाएगा। फिर हमें रिड्यूसिंग के लिए चाहिए तो यहाँ पे हम एन ए डी पी एच का यूज़ करेंगे जो एक तरह से रिड्यूसिंग एजेंट्स की तरह काम करता है। और यहाँ पे एनर्जी सप्लाई के लिए हम यहाँ पे एटीपी का यूज़ करेंगे, यानी कि यहाँ भी यहाँ पे मिल के हम एटीपी यूज़ करने वाले, यूटिलाइज करने वाले हैं। तो ये प्रोसेस भी हमारी जो है तीन स्टेजेस में चलती है। पहली स्टेज में क्या होगी, production of acetyl coenzyme A and N A D P H. फिर हमारा कन्वर्ट होगा ये एसिटाइल कोएंजाइम ए हमारा मेलोनिल में, और उसके बाद हमारा जो फैटी Synthesis कॉम्प्लेक्स है ये हमारा fatty acid को बनाने में हेल्प करेगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे तो देखो अब हमने क्या देखा था, अगर हम पर, देखो पहले वाले को हमें देखना पड़ता है, तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि ये पूरी beta-oxidation और ये पूरा हमारा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर हो रहा था, यानी कि जो हमें एसिटाइल कोएंजाइम में मिल रहा था ना, ये हमें माइटोकॉन्ड्रिया में मिल रहा था। अब जो हमारी ये प्रोसेस होनी है ये हमारी होनी है साइटोसोल के अंदर, यानी कि साइटोसोल जो मैंने आपको अभी समझाया था, या सेल का ये माइटोकॉन्ड्रिया पार्ट है, ये साइटोसोल है पूरा पूरा एरिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो एसिटाइल कोएंजाइम बना है वो हमें चाहिए साइटोसोल के अंदर, और वो ईजिली क्या करता है साइटोसोल में भाई नहीं आता है, क्योंकि जिस तरह हमारा मतलब वो एसाइल कोएंजाइम में ये नहीं जा रहा था, उसी तरह ये वाला हमारा बाहर भी नहीं आता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो एसिटाइल कोएंजाइम है जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया में प्रोड्यूस हो रहा था वो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं करता और वो हमारा नहीं पहुंचता। उसके लिए हम यहाँ पे क्या करते हैं कि हम यहाँ पे एसिटाइल कोएंजाइम ए को ऑक्सैलो एसीटेट के साथ क्या करते हैं, मिक्स कराते हैं, यानी कि प्लस कराते हैं, रिएक्शन कराते हैं। अब जैसे ही यहाँ पे एसिटाइल कोएंजाइम ए ऑक्सैलो एसिड के साथ रिएक्ट करेगा वो हमारा फॉर्म कर देता है सिट्रेट को। अब सिट्रेट को फॉर्म करता है सिट्रेट सिंथेज एंजाइम की वजह से। सिंथेज एंजाइम हमारे किसी के भी सिंथेसिस कराने के लिए ये एंजाइम हमारा इस्तेमाल होता है और ये माइटोकॉन्ड्रिया में यहाँ प्रेजेंट है। तो जैसे ही हमारा ये लगेगा हमारा सिट्रेट बन जाता है। अब सिट्रेट हमारा इजीली क्रॉस कर जाता है, तो सिट्रेट क्या करेगा हमारे यहाँ पे बाहर आ जाएगा। अब जैसे ही हमारे ये साइटोसोल वाले पार्ट में आ गया, लीवर सेल के, किडनी किसी के सेल के, तो ये सिट्रेट वाले पार्ट में हमारा एंजाइम लगेगा लाइस। अब जो लाइस का मतलब होता है ब्रेकडाउन, भाई लाइसिस आपने पढ़ा होगा। तो यहाँ पे सिट्रेट की होती है हमारी फिर से ब्रेकडाउन, और ब्रेकडाउन होने के बाद ये फिर से हमारा सिट्रेट ऑक्सैलो एसीटेट और एसिटाइल कोएंजाइम ए में टूट जाता है। मतलब यहाँ सिंपल इतना सा हुआ कि हमारा एसिटाइल कोएंजाइम ए बाहर नहीं आ पा रहा था, उसको बाहर लाने के लिए ऑक्सैलो एसीटेट ने साथ दिया, वो मिला के सिट्रेट बनाया, सिट्रेट बाहर आ गया, सिट्रेट फिर यहाँ से अलग हो गया। जैसे मतलब यहाँ पे हमारा कार्निटिन ने यूज़ किया था ना, ये एसाइल कार्निटिन बनाया, फिर यहाँ आके कार्निटिन अलग हो गया, ये अलग हो गया, वही सेम फंडा यहाँ पे होगा। ऑक्सैलो एसिड का मतलब सिट्रेट बना, सिट्रेट बाहर आ गया, सिट्रेट से हमारा ऑक्सैलो एसिड अलग हो गया, एसिटाइल कोएंजाइम ए अलग हो गया। उसके बाद ये ऑक्सैलो एसिड मेलिटेट बनाएगा, पायरुवेट बनाएगा, ये हमारा आगे जाके सिट्रिक एसिड साइकिल में जाएगा। तो देखो हर तरफ हमारे फायदे ही फायदे में, नुकसान कहीं नहीं है, ठीक है, यही तो है इसका काम। इसके बाद हमारे जो एसिटाइल कोएंजाइम में बना ये हमारा देन साइटोसोल में पहुंच जाएगा। तो पहला स्टेप हमारा क्या हो गया, production of acetyl coenzyme in NADH, तो ये हमने क्या अपने साइटोसोल में पहुंचा दिया। सेकंड हमारा होगा conversion of acetyl coenzyme A to malonyl. अब ये हमारा चाहिए हमको मेलोनिन इसके लिए, देन यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पे एटीपी का क्या होगा, यूज होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो एसिटाइल कोएंजाइम ए है इसके लिए हम एंजाइम लगाते हैं कार्बोक्सिलेज। अब कार्बोक्सिलेज एंजाइम मेनली क्या करता है, यहाँ पे CO2 वगैरह को भाई आपको पता है यहाँ पे एडिशन और रिमूवल करता है यहाँ पे। तो एसिटाइल कोएंजाइम में ये बेसिकली हमारी दो स्टेप में रिएक्शन होती है, पहले में CO2 जुड़ेगा, बाद में निकल के हमारा एसिटाइल कोएंजाइम ए से बन जाता है मेलोनिल कोएंजाइम ए। देखो इतना पढ़ना याद रखना है, यहाँ पे बहुत सारी चीजें लगी हैं। एसिटाइल कोएंजाइम ए कार्बोक्सिलेज, फिर हमारा बायोटिन लगा हुआ है, फिर यहाँ पे हमने जो एनर्जी लगाई है उससे हमें एनर्जी निकल गई, और यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड भी लगाया हुआ है। तो ये चार चीज़ों की यहाँ पे हमें जरूरत पड़ती है, बायोटिन, कार्बोक्सिलेज, एटीपी और CO2, ठीक है। उसके बाद हमारा एसिटाइल कोएंजाइम ए बनता है मेलोनिन कोएंजाइम ए में।
अब यहाँ पे क्या होगा, हमारा ये बन गया। अब हमारी थर्ड रिएक्शन, थर्ड स्टेप आता है यहाँ पर reactions of fatty acid synthase complex. अब देखो ये जो हमारा है ना, ये पूरा का पूरा एक तरह से एंजाइम बोल सकते हो, यानी कि ये एक मल्टी फंक्शनल एंजाइम है और यही आगे की पूरी प्रोसेस को हमारा फॉलो करवाता है। तो यहाँ पे इसका नाम क्या है, fatty acid synthase complex. Synthase का मतलब क्या है, बनाने वाला, जो fatty acid को बना रहा है, और कॉम्प्लेक्स क्या है, क्योंकि एक मल्टी फंक्शन है, ये ढेर सारे हमारे काम करता है, देन हमारी ये पूरी परफॉर्म करता है। तो अब हमने क्या देखा था कि हमारे यहाँ पे एसिटाइल कोएंजाइम बाहर आ गया और इसके बाद हमारा ये मेलोनिल कोएंजाइम में बन गया। अब इसके बाद जो मेलोनिल कोएंजाइम है, ये हमारे यहाँ पे एक और एसिटाइल एस ए सी पी, यहाँ पे एक हमारा एस सल्फर पूरा पूरा एक एंजाइम जुड़ा हुआ है। ए सी पी का मतलब यहाँ पे क्या होता है, तो यहाँ मैंने लिख दिया, आपको याद रहे एसाइल कैरियर प्रोटीन। और ये मेनली एक तरह से कैरियर की तरह काम करेगा, ये भी कॉम्प्लेक्स का पूरा मतलब हमारा वो है एंजाइम का है, और ये आगे पूरी प्रोसेस को लेके जाएगा। तो मेलोनिल कोएंजाइम में हमारा एसिटाइल एस ए सी पी यानी कि acyl carrier protein A C P के साथ मिलकर क्या करेगा, हमारा मेलोनिल ए सी पी बना देगा, यानी कि इसका ए सी पी यहाँ आ जाएगा और जो हमारा एसिटाइल कोएंजाइम है वो यहाँ पे क्या है, बाहर निकल जाएगा, ठीक है। और यहाँ एंजाइम हमारा कौन सा लगेगा, ट्रांस एसाइलेज लगेगा। अब ये एंजाइम दोनों के लिए लगा है, मेलोनिल कोएंजाइम ए और यहाँ पे एसीपी दोनों के लिए ये ट्रांस एसाइलेज एंजाइम लगा है, और इसकी मदद से हमारा मेलोनिल एसीपी यहाँ पे फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, इसमें से हमारे कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलेगा सी ओ टू, और यहाँ एंजाइम लगता है बीटा कीटो एसाइल एसीपी सिंथेज। अब ये सिंथेज एंजाइम लगाया तो यहाँ पे क्या बना देगा, बीटा कीटो एसाइल एसीपी यहाँ पे पूरा बन जाएगा। इसके बाद यहाँ पे हमारा रिडक्टेज एंजाइम लगेगा, यानी कि पहले इसकी सिंथेसिस हुई, अब इसकी होगी रिडक्शन। और रिडक्शन के लिए हमारे यहाँ पे एंजाइम क्या होगा, ये एन ए डी पी एच है ना हमारा, इसका हो जाएगा रिड्यूसिंग एजेंट, यानी कि यहाँ से देखोगे एक हमारे ये एन ए डी पी एच का यहाँ पे यूज हो गया है, और ये हमारे एक एन ए डी एच के बराबर ही होता है जो हमारा मेन तीन ए टी पी वाला होता है। तो यहाँ पे एक तरह से हमारी एनर्जी की यूटिलाइजेशन हुई है, रिड्यूस हुआ है। तो ये बीटा कीटो एसाइल एसीपी हमारा फिर से क्या बन जाएगा, बीटा हाइड्रोक्सी एसाइल एसीपी बन जाता है, बीटा हाइड्रोक्सी एसाइल। अब यहाँ पे हमारा एंजाइम लगता है डीहाइड्रेटेज, और इसके बाद हमारा ये इनॉल एसीपी में कन्वर्ट हो जाता है। एसीपी मतलब आपको पता है एसाइल कैरियर प्रोटीन, और इनॉल में बन जाता है। इसके बाद यहाँ पे फिर से हमारी जो है एनर्जी का यूटिलाइजेशन होगा और यहाँ एंजाइम लगेगा रिडक्टेज। इसके बाद ये हमारा ब्यूटाराइल एसीपी में कन्वर्ट हो जाता है। उसके बाद ये हमारा रिपीटेडली टू से सिक्स मोर टाइम चलता रहता है, और लास्ट में हमारा पैल्मिटोइल थायोएस्टरेज एंजाइम लगने के बाद हमारा पैल्मिटेट यहाँ पे फॉर्म हो जाता है। तो पैल्मिटेट हमारा एक तरह से Palmitic acid हमारा सिक्सटीन कार्बन का कंपाउंड होता है, जो एक हमारा fatty acid का एक टाइप होता है यहाँ। तो अगर De novo synthesis को एक बार पूरा रिवाइज करें तो हमारा ये साइटोसोल में बनना था, और हमारा ये किससे बनता है, एसिटाइल कोएंजाइम ए से। और जो एसिटाइल कोएंजाइम ए है वो हमारा कहाँ था, मतलब माइटोकॉन्ड्रिया में बनता था, तो बाहर नहीं आ सकता। हमारा ऑक्सैलो एसिड सिट्रेट बना, ये हमारा बाहर आ गया। इसके बाद ये हमारा यहाँ पे मेलोनिन में कन्वर्ट हो गया, और मेलोनिन में कन्वर्ट होने के बाद ये हमारा एसीपी नाम के मतलब जो सिंथेस हमारा पूरा कॉम्प्लेक्स है, इसकी मदद से एसिटाइल एसिड की मदद से हमारा मेलोनिन बनाता है, एसिटाइल कोएंजाइम में बाहर निकल जाता है। उसके बाद हमारा बीटा कीटो एसाइल एसीपी बनेगा, फिर बीटा हाइड्रोक्साइल एसीपी बनेगा, उसके बाद इनॉल बनेगा, उसके बाद ब्यूटाराइल बनेगा, और फिर कुछ और रिएक्शन करने के बाद रिपीटेडली ये वाली हमारा लास्ट में थायोस्ट्रेज की मदद से पैल्मिटेट यानी कि Palmitic acid बन जाता है।
तो इस तरह ये हमारा पूरा बनता है और Palmitic acid को ही हम fatty acid एक्चुअल में यहाँ पे बोल देते हैं। तो ये थी पूरी पूरी हमारी De novo synthesis के बारे में। तो हमने यहाँ पे क्या किया, अपने दो टॉपिक मेजर, जो हमारा मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे क्या था, beta oxidation of saturated fatty acid and de novo synthesis को कवर कर लिया और काफ़ी लेंथी में और अच्छे से कवर किया। कोई ये नहीं कह सकता सर हमारे पेज नहीं भरेंगे, छोटा है या बड़ा है, कुछ नहीं, आपके लिए एकदम फिक्स एंड एक्यूरेट दिया गया। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है ketone bodies और इसके ऊपर क्वेश्चन क्या बनता है, what are ketone bodies and write in details about formation या फिर synthesis and utilization of ketone bodies, यानी कि ketone bodies हमारे किस तरह बनते हैं और उनका यूटिलाइजेशन यूज वगैरह क्या होता है। तो अगर हम सिंपली देखें तो देखो ketone bodies भी ना हमारा fatty acid का ही टाइप्स होता है। कैसे होता है मैं आपको बताता हूँ। तो जैसे मान लो हमारी बॉडी में fatty acid, ये लिपिड से बना fatty acid और इससे हमारे पूरे beta oxidation करके ये बनता है और इससे अगेन हमारा क्या है De novo synthesis करके fatty acid बनता है। सिंपल चल रहा है। अब मान लो कि अगर हमारी बॉडी क्या हो जाती है, ये हमारी बॉडी यहाँ पे थी, अगर मान लो हमारी बॉडी में डायबिटीज़ मेलाइटस हो जाती है, क्या हो जाती है डायबिटीज़ मेलाइटस, और इस बीमारी में मेनली क्या है कि हमारी बॉडी में ग्लूकोज कितना भी बने वो ग्लूकोज हमारा सेल्स के पास नहीं जाता है, यानी कि सेल्स उसको अपटेक नहीं कर सकते हैं। इसकी वजह से जो ग्लूकोज है वो हमारे ब्लड में, यानी कि जो हमारा खून होता है ना, उसमें भर जाता है। और इसीलिए जब हम चेक करते हैं ना कि आपके ब्लड में ग्लूकोज कितना है, तो अगर ब्लड में ग्लूकोज ज़्यादा है ना तो वो नुकसानदायक है। क्यों है? क्योंकि भाई ग्लूकोज हमें सेल्स में चाहिए, क्योंकि जब ग्लूकोज सेल्स में जाएगा तभी जाके तो भाई उसकी ग्लाइकोलिसिस होगी, वो ग्लाइकोलिसिस से सिट्रिक एसिड साइकिल में जाएगा और हमारी बॉडी में एनर्जी बनाएगा, तभी हम लोग परेशान होते हैं। तो जब डायबिटीज मेलाइटस होती है तो ग्लूकोज हमारा क्या है सेल्स में नहीं जाता। सेकंड केस में क्या होता है कि मान लो हमारा इंसुलिन है तो ग्लूकोज को सेल्स में पहुंचाने के लिए हमारा इंसुलिन रिस्पॉन्सिबल होता है। तो अगर इंसुलिन में नुकसान हो गया, इंसुलिन खराब हो गया या कुछ भी डिपेंडेंट हो गई, तब भी हमारा ग्लूकोज सेल्स में नहीं जाएगा। तो दोनों ही केस में क्या हो रहा है कि हमारा ग्लूकोज सेल्स के पास नहीं जाता और सेल्स में क्या हो जाती है एनर्जी की कमी हो जाती है। तो जब सेल्स के पास एनर्जी की कमी हो जाती है तो उस वाले केस में, यानी कि जब हमारी बॉडी में ग्लूकोज नहीं पहुंच रहा उस वाली केस में क्या होता है, हमारा जो बॉडी होती है वो बॉडी क्या करेगी, fatty acid जो हमारी बॉडी में ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं, यानी कि जो फैट्स है, आपके एडिपोज टिश्यू हो गए, आपका एक्स्ट्रा वाला मांस हो गया, उन सबको क्या करेगा ketone bodies में कन्वर्ट कर देगा। यानी कि जैसे आपकी बॉडी में एक्सेस फैट है, जैसे आपने देखा होगा ना लोग अगर कम खाते हैं, डाइटिंग करते हैं, कहते हैं भाई मैं डाइट पे हूँ, कम खा रहा हूँ, तो कम खाने से क्या होता है उसकी बॉडी धीरे धीरे पतली होनी शुरू हो जाती है, क्योंकि जो एक्सेस वाला फैट है, जो एक्स्ट्रा में फैट इकट्ठा होता है, वो सारा का सारा हमारा fatty acid में आके और वो हमारा beta-oxidation करेगा, यानी कि यहाँ एनर्जी बनाएगा और कुछ हमारा ketone bodies में चला जाता है। और ketone bodies क्या करेंगे ये मैं अभी आपको बता दूंगा। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि मान लो अगर हमारे में डायबिटीज मेलाइटस यानी कि हमारे बॉडी में ग्लूकोज यूज नहीं हो पा रहा है, एनर्जी नहीं बन रही है, उस केस में हमारी बॉडी क्या करेगी, fatty acid से ketone bodies बनाती है। सेकंड केस मान लो अगर स्टारवेशन होगी, यानी कि हमारी बॉडी भूखी है, हम लोग को या तो खाना पीना मिला नहीं, इमरजेंसी में आ गए या हम फास्टिंग कंडीशन में है, उस केस में हमारा ग्लाइकोजन वाला फंडा तो चलता ही है, लेकिन उसके साथ हमारा ये भी चलता है, यानी कि हमारी बॉडी भाई पूरी तरह से जान झोंक देती है हमें बचाने के लिए। इसीलिए तो कहते हैं भाई बॉडी में बहुत सुंदर काम है भाई, बहुत अच्छा है। अगर आप देखोगे ना बॉडी किस तरह बनी है, आप समझ जाओगे यार क्या ही चीज़ है यहाँ पे, ठीक है। तो जब यहाँ पे स्टारवेशन वाली कंडीशन है, यानी कि भूखे वगैरह, तब भी हमारी बॉडी क्या करेगी, fatty acid को ketone bodies में कन्वर्ट कर देती है। तो ketone बॉडी एक्चुअल में क्या होता है कि ये एक हमारा मेटाबॉलिक प्रोडक्ट होता है, यानी कि fatty acid से ही हमारा जो है ketone बॉडी यहाँ पे बन जाती है। और ketone bodies क्या करती है, ketone bodies आगे जाके हमारी बॉडी में क्या करेगी, एनर्जी प्रोवाइड करती है। अब थोड़ा सा दिमाग में आ रहा होगा सर ये एनर्जी कैसे प्रोवाइड करेगी, तो भाई ketone bodies का जब यूटिलाइजेशन पढ़ेंगे, जो हमारा ये टॉपिक है, तब हम जानेंगे कि ketone bodies भी फाइनली एंड में जाके क्या करती है, एसिटाइल कोएंजाइम ए बनाती है। यानी कि ये तो भाई सबका करता धरता सब इसी को बना रहे हैं और इसी का यूज़ कर रहे हैं। तो ketone bodies क्या करती है, इसी एसिटाइल कोएंजाइम ए बनाती है और ये फिर से क्रेब्स साइकिल में जाएगा और उसके बाद हमें वही एटीपी वगैरह देखने को मिलते हैं। तो इसी तरह हमारी ketone bodies का काम चलता है, यानी कि ये भी एक तरह से हमारा अल्टरनेट पाथवे है। जब हमारी बॉडी में ज़रूरत हुई, यानी कि एक्स्ट्रा में हुआ या इमरजेंसी हुई, हमारे fatty acid से बन जाएंगी ketone bodies और ketone bodies हमारी टूट बिखर के एसिटाइल कोएंजाइम ए बनाएंगे और ये जाके हमारी बॉडी में क्या है, यहाँ पर क्रेब्स साइकिल की तरह हमारी बॉडी में एटीपी और एनर्जी को बनाती है। तो इतना फंडा यहाँ पे चलता रहता है। तो सबसे पहले हम यहाँ बात करें तो ketone bodies हमारे मेटाबॉलिक प्रोडक्ट्स होते हैं और ये प्रोड्यूस किए जाते हैं लीवर के अंदर। किससे बनते हैं, fatty acid के द्वारा ही बनते हैं। कौन सी कंडीशन में, जब हमारी बॉडी में स्टारवेशन हो, फूड वगैरह कम खा रहे हो, या हमारी बॉडी में एनर्जी की मतलब जरूरत करते हैं डायबिटीज मेलाइटिस के केस में। इसके बाद बात करें यहाँ पे तो ये हमारा जो ketone bodies है ना, ये कोई एक कंपाउंड नहीं है, ये हमारा एक तरह से ग्रुप होता है और इस ग्रुप के अंदर हमारे तीन वाटर सॉल्यूबल मॉलिक्यूल्स आते हैं, जिसमें पहला हमारा होता है एसीटो एसीटेट, दूसरा हमारा होता है एसीटोन और तीसरा हमारा होता है बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटारेट। अब जो एसीटोट और सॉरी एसीटो एसीटेट और एसीटोन है वो हमारे ट्रू कीटोन्स होते हैं, लेकिन ये हमारा इसको ट्रू कीटोन्स नहीं बोलते हैं। इसके पीछे रीज़न क्या है, डायग्राम देखो, यहाँ पे स्ट्रक्चर देखो, एसीटोन हमारा ये है C H three C H three और double bond O, aceto acetate C H three C double bond O C H C double bond O और सी एच, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों तरफ हमारा ये कीटो ग्रुप, कीटो ग्रुप ही तो है, ये हमारा होता है कीटो ग्रुप, तो ये हमारा कीटोन हो गया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखोगे सिर्फ एक तरफ है, दूसरी तरफ नहीं है, इसीलिए इन दोनों को हम जो है ट्रू कीटोन बोलते हैं, क्योंकि भाई इन दोनों में क्या है, दोनों तरफ हमारा कीटो ग्रुप प्रेजेंट है और यहाँ पे एक तरफ नहीं है, तो इसको हम मतलब है तो भाई वही हमारा, ऐसा नहीं है कि ये हमारा वो नहीं है, ketone bodies नहीं है, है वही, लेकिन इसको ट्रू नहीं मानते, ठीक है। उसके अलावा जो ketone bodies है वो हमारा अल्टरनेट फ्यूल सोर्स की तरह काम करेगा, यानी कि एनर्जी एटीपी प्रोवाइड करेगा। अल्टरनेट किसके लिए, जब ग्लूकोज हमारी बॉडी में कमी हो जाती है। और मेन जो इसका काम क्या है, हमारा जो ब्रेन है, यानी कि दिमाग काम करना कम बंद कर देगा अगर उसको ऑक्सीजन एनर्जी नहीं मिलेगी, तो इसीलिए दिमाग के लिए, हमारे हार्ट के लिए, हमारी स्केलेटल मसल्स के लिए और इन सब केस के लिए हमारी क्या है, एनर्जी प्रोवाइड करता है कौन, ketone bodies, ठीक है। तो ये हो गया। अब ketone bodies में आपको दो टॉपिक पढ़ने हैं जो यहाँ पे है, एक है formation Synthesis. तो जो formation है उसको हम यहाँ पे बोलते हैं कीटोजेनेसिस, कीटो मतलब ketone bodies, जेनेसिस मतलब formation, ठीक है। तो ये हमारी formation ऑफ ketone bodies है।
और ये मेनली होता कैसे है, तो जो fatty acids है उसका ब्रेकडाउन होगा और उसके ब्रेकडाउन के बाद हमें एनर्जी मिलेगी और हमारा मेन जो है कीटो मतलब fatty acid से ही तो बनता है, तो ये हमारा इस तरह बनता है, ठीक है। तो ये हमारा माइटोकॉन्ड्रियल के अंदर होता है, जो हमारे माइटोकॉन्ड्रिया पार्ट होगा ना, जैसे हमने पढ़ा साइटोसोल और हमारा मतलब माइटोकॉन्ड्रिया, तो ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ही देखने को मिलता है। अब कैसे होता है तो इसको यहाँ पे हम समझ लेते हैं। तो पहली बात तो वही है जो मैं हमेशा अभी मतलब बताते आ रहा हूँ कि during period of low glucose intake, यानी कि जब ग्लूकोज की कमी होगी, फास्टिंग हो गया, फूड इंटेक कम है, उस टाइम पर हमारे जो एडिपोज टिश्यू है, यानी कि जो जहाँ पे मतलब फैट एक्स्ट्रा रिलीज होता है, वो ट्राइग्लिसराइड्स को, ट्राइग्लिसराइड हमारे क्या होता है, फैट और एल्कोहल को जोड़ के बनता है, ये हमारे ब्लड सर्कुलेशन में आ जाती है और ये ब्लड सर्कुलेशन से क्या हो जाते हैं, ये देन ट्राइग्लिसराइड है, ये हमारे टूट जाते हैं fatty acid और ग्लिसरॉल में, इनसे मिलकर बनते हैं। फिर ये जो हमारा fatty acid है ये जाके आगे यूज़ किया जाता है हमारे किसके लिए, then this fatty acid are transported to liver, ये fatty acid हमारा लीवर में आ जाता है और ये लीवर में beta-Oxidation इसकी होती है जो अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ी थी, और इस beta-Oxidation के बाद ये जो fatty acid है ये हमारा एसिटाइल को एंजाइम ए मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो जाता है। अब ये जो एसिटाइल कोएंजाइम ए मॉलिक्यूल्स है इसका यूज़ करते हैं हम देन ketone bodies बनाने के लिए। यानी कि अभी तक हमने क्या पढ़ा था कि fatty acid से हमारी पूरी beta-Oxidation हो रही है, इसके बाद हमारे ये एसिटाइल कोएंजाइम ए बन रहा है और ये रेप साइकिल में जाकर एनर्जी कर रहा है। लेकिन जब हमारा इमरजेंसी केस आती है तो ये जो एसिटाइल कोएंजाइम है ना, ये हमारा ketone bodies में जाके ऐसा स्टोर्ड हो जाता है इमरजेंसी कंडीशन के लिए। तो जैसे मान लो हमें भाई इमरजेंसी पड़ने वाली है, खाने पीने नहीं मिल रहा, तो ये fatty acid पूरा टूट के एसिटाइल कोएंजाइम में बना, लेकिन कुछ एसिटाइल कोएंजाइम में क्या करेगा, हमारा फर्दर जो है ketone bodies में कन्वर्ट हो जाता है, देन ketone bodies हमारे आगे चलकर जो है काम आती हैं। तो इसको आप ऐसे समझ सकते हो कि मान लो भाई आप लोग के पास रुपए आए और आपने क्या किया, उस रुपए के टाइम पे आपने क्या किया, या तो चंदा इकट्ठा किया या आपने अपने बैंक में जो है रुपए को इकट्ठे कर लिए, एफडी वगैरह बनवा ली आपने, और जब आपको जरूरत होगी देन वो एफडी को आप क्या करोगे, तोड़ोगे और तोड़ के जो आपको रुपए मिल जाएंगे देन उनके यूज से आप जो अपना काम कर सकते हो। तो यहाँ पे यही मान लो कि ये मान लो एसिटाइल कोएंजाइम में आपका रुपए है और इसको एफडी करवा के हमने जो है ketone bodies के रूप में यहाँ पे इकट्ठा कर लिया, और जब हमारी बॉडी को जरूरत होगी ग्लूकोज के मतलब डायबिटीज मेलाइटिस के नाम पे, स्टारवेशन के नाम पे, देन यही ketone bodies फिर से हमारी टूट कर एसिटाइल कोएंजाइम में बन जाती हैं, देन यहाँ से हमारी फिर से जो है सिट्रिक एसिड साइकिल के थ्रू हमें एनर्जी मिलती रहती है। तो इस तरह ये काम करता है। तो यहाँ पे क्या होगा, हमारा सबसे पहले दो एसिटाइल कोएंजाइम ए, यहाँ पे मेन इसी से पूरा का पूरा हमारा ketone bodies बनता है, और ये इससे ये हमारे कहाँ से बना है, बीटा fatty acid से बना है, beta-Oxidation करके। तो यहाँ पे दो मॉलिक्यूल्स हमारे एसिटाइल कोएंजाइम ए और एसिटाइल कोएंजाइम ए दोनों मॉलिक्यूल्स मिलाकर हमारे क्या बनाते हैं, एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए, और इसमें से एक कोएंजाइम ए हमारा बाहर निकल जाता है। और यहाँ पे एंजाइम लगता है हमारा थायोलेज। अब बीटा कीटो थायोलेज किसमें लग रहा है, दो चीज़ों को मतलब जोड़ने के लिए और बाहर घटाने, क्लीव करने के लिए, तोड़ने के लिए। तो हमारा बन गया एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए। अब यहाँ पे हमारा सिंथेज एंजाइम लगेगा H M G coenzyme A synthase, और ये क्या करेगा, हमारा एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए से क्या बन जाएगा, H M G coenzyme A, और यहाँ पे फिर से हमारा एक एसिटाइल कोएंजाइम ए जुड़ता है आगे।
और यहाँ पे मतलब देखा था अब तक हमने दो यहाँ जोड़ के ये बनाया, इसमें फिर से एक जोड़ के हमने H M G coenzyme A बनाया। इसके बाद यहाँ पे लाइज वाला एंजाइम लगेगा और ये इसकी ब्रेक डाउन करेगा, क्या है, एक एसिटाइल कोएंजाइम हमारा बाहर निकलेगा और हमारा बन जाएगा एसिटो एसीटेट। जो हमारा एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम था यहाँ एसिटो एसीटेट बन जाएगा। और इसके बाद ये हमारा फर्दर दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा, एसीटोन में और इसके बाद बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटाराइट में। तो अब अगर आपको पहला वाला जो हमने पहला पेज पढ़ा था याद हो तो हमारे तीन ही तो होते हैं वही ketone bodies, एक एसिटो एसीटेट, एक एसीटोन और एक हमारा बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटाराइट। तो यहाँ पे क्या बना हमारा एच एम जी कोएंजाइम है कि लाइज, इसका ब्रेकडाउन हो गया, एसिटाइल कोएंजाइम बाहर निकल के एसिटो एसीटेट बना, पहला पहला हमारा ketone bodies. फिर इससे हमारा यहाँ पे स्पॉन्टेनियस अलग अलग यहाँ पे बना एसीटोन, किसकी मदद से, डी कार्बोक्सिलेज यानी कि सी ओ टू बाहर निकाल के, और यहाँ पे हमारा बना बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटारेट डीहाइड्रोजनेस की मदद से बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटारेट बना, ठीक है। तो यहाँ पे देखा जाए हमारे ये तीनों, एक दो तीन, तीनों के तीनों हमें ketone bodies यहाँ पे मिल चुके हैं, किससे, एसिटाइल कोएंजाइम ए से, यानी कि बहुत ही सिंपल है, दोनों को आपस में मिलाया एसिटो एसीटेट, फिर एक और मिलाया एच एम जी कोएंजाइम, फिर इसका एक बाहर निकाला एसिटो एसीटेट, फिर ये हमारा दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया, डी कार्बोक्सिलेज से एसीटोन और यहाँ पे डीहाइड्रोजनेस से हमारा बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटारेट बन गया। तो इस तरह हमारा पूरा ये ketone bodies यहाँ पे बनती है। इनके बारे में लैंग्वेज लिख लेना। और ये जो हमारा एच एम जी कोएंजाइम है इसकी फुल फॉर्म क्या है यहाँ पे, beta hydroxy beta methyl glutaryl coenzyme, ठीक है। तो ये बस शॉर्ट इसलिए यहाँ पे लिख दिया। तो ये हमारी पूरी क्या हो गई, Synthesis हो गई। अब यहाँ पर अगर हम बात करें यूटिलाइजेशन के बारे में, यानी कि इसका यूज़ क्या है, भाई ये तो हमने हो गया कि हमारे ketone bodies बन गई, लेकिन अब इसका काम क्या है, तो वही मैंने बनाया कि मान लो इमरजेंसी कंडीशन है, आप अपनी एफडी तोड़वा दोगे और काम हो जाएगा। तो यहाँ पे जो एसिटो एसीटेट या बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटारेट या जो भी हमारे ketone bodies है वो हमारे ब्लड में सर्कुलेट हो जाएंगे। Then जो हमारे टिश्यू हो गए या हमारे मसल्स हो गए, ब्रेन हो गया, हार्ट हो गया, इन सब के द्वारा हमारी एनर्जी बनाने के लिए जनरेट कर दिया जाएगा। यानी कि मेन ketone bodies का काम क्या है कि वो हमारा लीवर के अंदर बनता है, यानी कि मान लो ये हमारा लीवर है तो लीवर के अंदर बनता है और लीवर के अंदर से हमारी क्या बाकी की जो पूरी की पूरी बॉडी है, हमारी पूरी बॉडी है उसमें जाके हमारा यूटिलाइज हो जाता है। तो ये फ़ायदा है इसका। वैसे तो इसने मेन क्या किया, हमारा fatty acid से बना एसिटाइल कोएंजाइम और इसी एसिटाइल कोएंजाइम से बना फैटी ketone bodies और इसी से फर्दर ये बन गया। बस ketone bodies ने क्या किया भैया कि इसने क्या किया कि पूरे के पूरे जो भी हमारे ये था इसको लीवर में बनाया और लीवर में बनाने के बाद हमारे बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट टिश्यू, जैसे हमारा पेरिफेरल टिश्यू हो गया, मसल्स हो गया, ब्रेन हो गया, हार्ट हो गया, इन सब ने क्या किया उसका यूज़ किया एनर्जी बनाने के लिए। तो ये मेनली स्टारवेशन डायबिटीज मेलाइटस में यूज़ होता है। और ये यूटिलाइज कैसे होगा, कीटोलाइसिस वाली प्रोसेस से, यानी कि अब अगर हमें जो है ketone bodies का यूज़ करना है तो ketone bodies को फिर से हमें जो है तोड़ना पड़ेगा। तो कीटोलाइसिस हमारी प्रोसेस है जिसमें ब्रेकडाउन होता है हमारा ketone bodies का, और ये ब्रेकडाउन हो गया हमारे एसिटाइल कोएंजाइम ए में फिर से जो है बन जाते हैं और वो हमारे फिर से सिट्रिक एसिड साइकिल में जाके एटीपी वगैरह बनाते हैं। तो क्या होगा यहाँ पे, तो सबसे पहले हम लेंगे बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटारेट, इसमें हमारा एंजाइम फिर से लगेगा डीहाइड्रोजनेज और यहाँ पे हमें जो है एनर्जी जनरेट हो जाएगी, क्योंकि भाई हमें एनर्जी तो चाहिए, तो यहाँ पे एनर्जी हमारी जनरेट होगी और हमारा बन जाएगा एसिटो एसीटेट। अब एसिटो एसीटेट से हमारा एसिटाइल एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए बनेगा और यहाँ पे हमें जो है सक्सीनेट मिल जाता है, ये भी हमारे आगे बहुत काम आता है। और यहाँ एंजाइम लगता है थायोफेरेज। फिर हमारे जो एसिटो एंजाइम कोएंजाइम है ये फर्से हमारा फर्दर दो पार्ट्स में, यानी कि दो एसिटाइल कोएंजाइम है, एसिटाइल कोएंजाइम में डिवाइड हो जाता है, ठीक है।
और ये जो दो हमारे, ये फर्दर हमारे रेप साइकिल में जाएंगे और हमें जो है एटीपी वगैरह जनरेट करेंगे। यानी कि सिंपल इतना हुआ, ketone body से बना एसिटाइल कोएंजाइम और इससे बना ketone bodies. तो ये साइकिल सी एक तरह से हमारी चलती रहेगी और हमारी एनर्जी बनती रहती है। इसमें एक तरह से देखा जाए ना, वो वाला लॉ ऑफ कंजर्वेशन आ रहा है, neither be created not be destroy, केवल एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो रही है और हमें जो है बीच में एनर्जी मिलती जा रही है, हमारी बॉडी भाई मौज उठा रही है। तो इस तरह ये पूरा चलता जा रहा है। अब इसमें एक फंडा और समझ लो, वो हमारा होता है ketoacidosis. अब ये ketoacidosis क्या होता है? अब ये ketone bodies भाई फायदेमंद तो है, एटीपी बना रही, लेकिन अगर ये हमारा एक्सेस में हो जाए तो ये हमारी बॉडी में नुकसान भी प्रोवाइड कर सकती है। तो मेन क्या होता है कि जब हमारा जो फैट है यानी कि fatty acid है उसकी बर्निंग होती है, जब ब्रेकडाउन होता है तब हमको जो है ketone bodies मिलती हैं, क्योंकि इनके टूटने से हमारा एसिटाइल कोएंजाइम भी बनेगा और उससे हमें ketone bodies मिलती हैं। लेकिन अब क्या होता है कि ketone bodies हमारी बॉडी में ज़्यादा होता है, यानी कि एक्सेस मात्रा में अगर हमारे ब्लड स्ट्रीम में हो जाती हैं तो ये हमारे जान के लिए भी खतरा दे सकती हैं। तो इसी वाले प्रोसेस को जब हमारी बॉडी में ब्लड स्ट्रीम में ketone bodies हमारी एक्सेस में एक्यूमुलेट हो जाती हैं, एक्सेस में बिल्डअप हो जाती है, बन जाती हैं, देन इस कंडीशन को हम ketoacidosis बोलते हैं, यानी कि एक तरह से एसिड, क्योंकि भाई ketone bodies हमारे थोड़ा सा एसिडोन में आकर तो नुकसान कर सकती हैं ज़्यादा, ठीक है। और ये दो तरह की होगी, एक अल्कोहलिक कीटो एसिड, एक हमारा डायबिटीज़ है। अल्कोहलिक में क्या है कि अगर कोई ज़्यादा अल्कोहल का कंजप्शन करता है, ज़्यादा यूज़ करता है, तब ये हो सकता है। दूसरा डायबिटीज़ में क्या है कि अगर किसी को डायबिटीज़ मेलाइटिस वगैरह है तो उस केस में ये वाली हमारी कीटो एसिडिस हो सकती है, क्योंकि भाई ये ketone bodies हमारी कब बनती है, जब हमारी बॉडी में डायबिटीज़ मेलाइटिस हो या हमारी बॉडी में स्टारवेशन, भूख की कमी हो। तो डायबिटीज़ बीमारी में अगर ये बनेंगी और अगर ज़्यादा बन जाती हैं तो हमारी बॉडी में ये क्या है, ketoacidosis कर देती हैं, जो नुकसानदायक कंडीशन होती है। तो ये पूरा का पूरा हो गया ketone bodies के बारे में। आई होप आपको ketone bodies के बारे में अच्छे से जो है सारा कुछ समझ आ गया होगा। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक cholesterol के बारे में। अब देखो ये वाला टॉपिक आता भी है नहीं भी आता है, क्योंकि भाई ये टॉपिक ऐसा ही है, फिफ्टी फिफ्टी चांस रहते हैं। तो cholesterol मेनली क्या होता है, ये भी हमारा एक लिपिड या फिर फैट का टाइप्स ही होता है, ठीक है, जो हमारी बॉडी में मेनली प्रेजेंट होता है। और जो cholesterol है ना, इसका काम क्या होता है, ये हमारी बॉडी में स्टेरॉइड हार्मोन्स बनाता है। इसके अलावा जो हमारे सेल मेम्ब्रेन होते हैं उसका एक मेजर कंपोनेंट होता है cholesterol भी, क्योंकि सेल मेम्ब्रेन में हमारी cholesterol भी प्रेजेंट होता है, फॉस्फोलिपिड भी प्रेजेंट होती है, मतलब मेन लिपिड्स का ही सारा मामला होता है और लिपिड्स हमारे मेन फैट ही होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये वन ऑफ टाइप मतलब फैट का एक टाइप होता है जो हमारी बॉडी में प्रेजेंट होता है, मेनली स्टेरॉल्स इसको कहा जाता है, और ये सेल मेम्ब्रेन का मेजर कंपोनेंट है। इसके अलावा ये स्टेरॉइड्स हार्मोन्स हो गए जैसे ईस्ट्रोजन्स, प्रोजेस्ट्रॉन, कार्टिकोस्टेरॉइड्स, एंड्रोजन, बोलते हैं ना अलग से स्टेरॉइड्स ले रहे हो, क्योंकि cholesterol अलग से लिया जाता है ये, और ये आपकी बॉडी में जाके एनर्जी तो बहुत सारी प्रोवाइड करता है, आपको बहुत सारा वो कर देगा, लेकिन इसके साइड इफेक्ट भी बहुत होते हैं, क्योंकि ये भाई नुकसान आप इसके आगे देख लोगे कि क्या क्या इसके नुकसान होते हैं, यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। तो ये नुकसान होते हैं। बाकी ये vitamin D और bile एसिड बनाने में भी हेल्प करता है। बाकी ये वाला क्वेश्चन कई बार देखने को मिल जाता है, conversion of cholesterol into bile acid, यानी कि जो cholesterol है उससे bile एसिड हमें कैसे देखने को मिलता है, तो यही वाला कई बार आता है। बाकी cholesterol की biosynthesis के बारे में बात करें तो वैसे तो ये आती नहीं है, पर एक आध बार देखी गई तो मैंने लिख दिया भाई, अगर कोई भाई टॉपर बच्चा हो तो ये ना बोले कि सर आपने टॉपिक छोड़ दिया, अच्छे से देखो। तो ये हमारा लगभग हर एक सेल्स में पाया जाता है बॉडी के, और मेनली लीवर और इंटेस्टाइन में ये पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद जो cholesterol है वो 27 कार्बन कंपाउंड होता है और ये भी एसिटाइल कोएंजाइम ए से ड्राइव्ड किया जाता है, सारा कुछ इसी से बनता है। तो यहाँ पे कैसे बनता है तो शॉर्ट में मैं आपको समझा रहा हूँ। दो एसिटाइल कोएंजाइम ए लेंगे और यहाँ थायोलेज एंजाइम की वजह से हमारा एसिटाइल कोएंजाइम ए, यानी कि ये यहाँ पे दो मिलेंगे, जो हमने स्टार्टिंग में यहाँ पे पढ़ा था ना, यहाँ पे हमने दो यहाँ पे देखा था अभी कि दो एसिटाइल कोएंजाइम लेंगे, थायोलेज की वजह से एसिटो एसिटाइल यहाँ पे बन जाता है। तो सेम यहाँ पे क्या होगा हमारा, दो हमने एसिटाइल कोएंजाइम ए लिए और यहाँ पे एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए बन गया। उसके बाद हमारा एच एम जी कोएंजाइम है, ये भी हमने पढ़ा सिंथेस की वजह से बना। इसके बाद हमारे यहाँ पे बनता है अलग, यहाँ से अलग हो जाती है, हमारा बनता है मेवेलोनेट रिडक्टेज, यानी कि इसका रिडक्शन हो जाता है। इसके बाद यहाँ पे हमारा थ्री ए टी पी का हम यहाँ यूज़ करते हैं और ढेर सारे स्टेप के बाद हमारा बनता है आइसोपेंटाइल पायरोफॉस्फेट। क्या बनता है? आइसोपेंटाइल पायरोफॉस्फेट बनता है। इसके बाद यहाँ पे दो आइसोप्रीनॉइड मतलब आपस में कंडेंस होंगी यूनिट और हमारा बनाएंगे गैरानाइल पायरोफॉस्फेट। इसमें फिर हमारी एक आइसोप्रीन की यूनिट लगेगी और हमारा देन बन जाएगा फार्नेसाइल पायरोफॉस्फेट, यानी कि पायरोफॉस्फेट की हमारी यूनिट यहाँ पे चलती जा रही है। देन ये जो हमारा फर्नेसाइल पायरोफॉस्फेट है ये आगे जाके स्क्वेलिन बनाता है। स्क्वेलिन हमारा एक मेजर कंपोनेंट है और इसके लिए यहाँ पे क्या है, दो फर्नेसाइल के जो पायरोफॉस्फेट कंपाउंड है वो यहाँ पे कंबाइंड होंगे इसके साथ में, तब जाकर हमारे ये स्क्वेलिन बनेगा। और यहाँ पे हमें क्या है, एक एनर्जी यहाँ पे मतलब यूटिलाइज कर रहे हैं यहाँ पे, और स्क्वेलिन सिंथेटेज एंजाइम लग रहा है और यहाँ पे दो मतलब जो यहाँ यूज़ किए वो यहाँ पे निकल गए, ठीक है। उसके बाद जो स्क्वेलिन है हमारा, ये हमारा आगे जाके क्या बनाएगा, लेनोस्ट्रॉल्स बनाता है यहाँ पे, और लेनोस्ट्रॉल बनने के बाद हमारा फाइनली जो है cholesterol यहाँ पे बनता है। यहाँ भी हमारे 19 स्टेप लगभग होते हैं, देन हमारा cholesterol बनता है। तो cholesterol बनने के लिए एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा यहाँ पे सारे कुछ जा रहे हैं और ढेर सारे, क्योंकि भाई कार्बन 27 है तो इस तरह ही हमारे ऐड होते जा रहे हैं। यहाँ आइसोपेंटाइल में फिर जुड़ गए दो, फिर यहाँ पे एक और जुड़ गया, फिर यहाँ पे दो फर्नेसाइल जुड़ गए, उसके बाद हमारा स्क्वेलिन बन गया, फिर स्क्वेलिन में हमारे यहाँ साइक्लेज आने की वजह से हमारा लेनोस्ट्रॉल बन गया, फिर यहाँ पे 19 स्टेप और चले, उसके बाद जाके हमारा cholesterol देखने को मिलता है। तो एक ये biosynthesis है, ऐसे ही मैंने थोड़ा सा आपके लिए लिख दिया है, अगर आप चाहो इसको चेकआउट कर सकते हो और डिटेल्स में जाना हो तो थोड़ा बहुत इसके बारे में स्टडी कर सकते हो। अब हम इसमें ये समझते हैं कि conversion of cholesterol into bile acid, यानी कि हमारा bile एसिड कैसे बनता है cholesterol की मदद से, ठीक है। तो bile एसिड हमारा एक एम्फीपैथिक मॉलिक्यूल्स है, यानी कि इसके बाद पोलर और नॉन पोलर दोनों ही प्रॉपर्टी एक तरह से होती है, और ये भी लगभग 24 कार्बन कंपाउंड होता है। अब जो bile एसिड है ना, अगर आपको याद होगा, ये हमारा लीवर में मतलब सिंथेसाइज किया जाता है और ये हमारे पेट में जब आता है तो जो भी लिपिड्स या फिर फैट्स है ना, उनको एब्जॉर्ब करने में हमारी बॉडी की हेल्प करेगा, यानी कि मेनली डाइजेशन में हमारी बॉडी में क्या करता है, हेल्प करता है ये। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि सबसे पहले मान लो हमारा cholesterol है वो हमने ले लिया। अब cholesterol में हमारा एंजाइम लगता है सेवन अल्फा हाइड्रोक्सिलेज, और ये एंजाइम क्या करेगा, सेवन हाइड्रोक्सी cholesterol यहाँ पे कन्वर्ट कर देगा। देन ये हमारा दो यहाँ पे टूट जाता है, ढेर सारे यहाँ पे सेवरल स्टेप होते हैं।
एक हमारा बनता है कॉलिक एसिड और एक बनता है हमारा कीनोडीऑक्सी कॉलिक एसिड, यानी कि कॉलिक एसिड ही है लेकिन कीनोडीऑक्सी कॉलिक एसिड, यानी कि दो यहाँ पे हमारे क्या बने, यहाँ पे मतलब कंपाउंड बन गए। इसके बाद देन यहाँ पे ग्लाइसिन लगेगा और इधर टॉरिन लगेगा। तो कॉलिक एसिड ग्लाइसिन की मदद से बनता है ग्लाइकोलिक एसिड और टॉरिन की मदद से बनता है टोरोलिक एसिड, ठीक है। तो यहाँ पे कॉलिक एसिड हमारा दो में डिवाइड हुआ, ग्लाइसिन की मदद से ग्लाइकोलिक एसिड और टॉरिन की मदद से टोरो टोरोकोलिक एसिड। इसके बाद ये ग्लाइकोलिक एसिड हमारा क्या करेगा भाई, हमारा ये लीवर में बनना है, लेकिन लीवर में जाने के बाद हमारे भाई पेट वगैरह स्मॉल इंटेस्टाइन में भी तो जाता है, क्योंकि वहीं तो एब्जॉर्प्शन करता है। तो जब हमारे ये इंटेस्टाइन में पहुंच जाता है तो जो इंटेस्टाइन के बैक्टीरिया वगैरह होते हैं, जो भी वहाँ पर इन्वायरमेंट है, वो क्या करेगा, इस ग्लाइकोलिक एसिड को यहाँ पे डीऑक्सीकोलिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है। तो इस तरह हमारा बनता है। बाकी इधर जो हमारा कीनो डीऑक्सीकोलिक एसिड बना, ये हमारा आगे जाके टोरो या फिर ग्लाइको कीनो डीऑक्सीकोलिक एसिड में बन जाता है। देन ये भी हमारे जब वहाँ चला जाएगा इंटेस्टाइन में तो वहाँ जाके ये हमारा लिथोकोलिक एसिड में बन जाता है। तो अब अगर यहाँ पे बताएं तो बहुत ही छोटा सा था कन्वर्जन, cholesterol था उसे सेवन हाइड्रोक्सी cholesterol बना, यहाँ पे एंजाइम लगा हाइड्रोक्सी कॉलेज। इसके बाद ये दो में डिवाइड हो गया, cholic acid, chenodeoxycholic acid. Cholic acid से हमारे यहाँ पे बना ग्लाइकोलिक एसिड, टोरोकोलिक एसिड, और ये आगे जाके हमारा डीऑक्सीकोलिक एसिड बन गया। फिर ये वाला हमारा टोरो और ग्लाइकोकीनोडॉक्सिलिक एसिड बन गया और आगे जाके ये हमारा लिथोकोलिक एसिड बन गया। अब ये जो हमारे तीन है, ग्लाइकोलिक एसिड, टोरोकोलिक एसिड और यहाँ पे ग्लाइकोकिनोडीऑक्सीकोलिक एसिड, ये तीनों के तीनों हमारे प्राइमरी bile एसिड होते हैं, यानी कि bile एसिड है लेकिन प्राइमरी होते हैं। और ये दोनों हमारे सेकेंडरी हैं। सेकेंडरी क्यों है? क्योंकि ये इंटेस्टाइन में जाके बने हैं हमारे deoxycholic acid and lithocholic acid, जो हमारे इन्हीं से ड्राइव हुए हैं। तो इस तरह हमारे दो तरह के यहाँ bile एसिड हमें देखने को मिलेंगे और इस तरह हमारे ये बनते हैं। बहुत ही छोटा था, आराम से आपको समझ आ गया होगा। बाकी significance के बारे में बात करें तो ये मेजर कंपोनेंट होता है, ये बहुत सारे steroid hormone का प्रीकर्सर यानी कि फर्स्ट स्टार्टिंग पॉइंट यूज़ करेंगे। और जैसे हमारा एस्ट्रोजन, कार्टिकोस्टेरॉइड, एंड्रोजन हो गया। फिर ये हमारा vitamin D और bile एसिड बनाने में हेल्प करेगा, जैसे cholesterol से हमारा ये पूरा bile एसिड बनाए पूरा का पूरा। उसके बाद ये फैट डाइजेशन में हेल्प करेगा, यानी कि जो मैंने बता दिया लिपिड्स और फैट सॉल्युबल विटामिन को एब्जॉर्ब करेगा, डाइजेस्ट करवाएगा और एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। तो ये सारी बातें हमारे cholesterol के बारे में हो चुकी हैं। तो आई होप आपको lipid metabolism का ऑलमोस्ट सारा कुछ समझ आ गया। तो अब हम बात करते हैं अपने last topic disorders of lipid metabolism के बारे में। ध्यान दें ये सिर्फ लास्ट टॉपिक हमारा lipid metabolism के है, इसके बाद हमारा amino acid metabolism वाला चैप्टर जो है स्टार्ट होगा। ये ज़्यादा बड़ा नहीं है, इसमें कुछ ही टॉपिक हैं तो इनको भी हम यहाँ जो है कवर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें disorders of lipid metabolism के बारे में, पहला हमारा आता है हाइपरलिपिडेमिया। अब देखो हाइपरलिपिडेमिया आपने पहले भी सुना होगा। इसमें क्या होता है कि हमारा जो ब्लड है, यानी कि आपको पता है इस तरह हमारा सर्कुलेट होता रहता है ब्लड, तो इसमें क्या हो जाता है लिपिड्स का मात्रा हमारा बढ़ जाता है। और जब लिपिड लिपिड्स की मात्रा बढ़ जाती है, अब देखो लिपिड्स में हमारे cholesterol भी आते हैं, ट्राइग्लिसराइड भी आते हैं, तो एक ही बात है। तो जब ये बढ़ जाते हैं तो क्या होता है, लिपिड्स आपको पता है कि बहुत ज़्यादा फैटी होता है, चिपचिपा होता है, ऑयली नेचर का, तो ये हमारा ब्लड वेसल्स में इस तरह चिपकने लगता है। और इसकी वजह से क्या होगा कि अब जो सर्कुलेशन है हमारा ब्लड का, उसमें भाई डिस्टर्बेंस होगी, और अगर कहीं कहीं जाके ना ये ब्लॉक कर देता है, और अगर ये ब्लॉक कर देता है ना तो भाई उस जगह आपको पता है जब ब्लड ही पास नहीं होगा तो धीरे धीरे हमें हार्ट की कंडीशन यानी कि हार्ट अटैक जैसा ही दिल का दौरा पड़ना, दिल का रुक जाना, दर्द होना सीने में, ये सारी प्रॉब्लम हमें देखने को मिल सकती हैं। तो ये नुकसान हमारा होता है हाइपरलिपिडेमिया का। क्यों होता है? अगर ये इसका लेवल जो हमारा है उनकी अमाउंट इसका बढ़ जाता है। बाकी ये क्यों हो सकते हैं? तो या तो जेनेटिक फैक्टर अगर आपके पेरेंट्स को तो, या फिर कोई डाइट आप ज़्यादा ले रहे हो, उसको लाइफ स्टाइल आपकी गड़बड़ है, एक्सरसाइज वगैरह नहीं करते हो, बैठे बैठे काम करते हो, ये सब चीज़ों में हो सकता है, हेल्थ कंडीशन ये सब हो सकता है, ठीक है। बाकी सेकंड हमारा होता है Hypercholesterolemia. अब इसमें मेनली क्या होता है, ये हाई लेवल ऑफ cholesterol होता है, मतलब ब्लड में हमारा cholesterol का लेवल बढ़ जाता है, और ये भी हमारे जेनेटिक म्यूटेशन की वजह से होगा, फैमिली में अगर किसी को लाइफ स्टाइल फैक्टर वगैरह हो गए या एक्सरसाइज वगैरह कम करते हो, ठीक है। बाकी ये भी हमारी कार्डियोवास्कुलर डिसीज में नुकसान कर सकता है। <clears throat> थर्ड हमारा आता है हाइपर ट्राइग्लिसराइडेमिया। तो यहाँ पे जो ट्राइग्लिसराइड्स हैं इनका लेवल अगर हमारी बॉडी में बढ़ जाता है, ये भी क्यों होंगे, जेनेटिक फैक्टर की वजह से, लाइफ स्टाइल की वजह से, और ये भी होता है तो हार्ट अटैक और रिस्क फैक्टर बढ़ जाते हैं। देखो ये सारे काम हमारे ना ये वाले करेंगे, क्योंकि ये सब हमारे क्या है लिपिड्स का ही पार्ट है। फिर हमारे आते हैं atherosclerosis. अब ये इसके बारे में आप डिटेल्स में अभी वैसे पढ़ने वाले हो पैथोफिजियोलॉजी में इन सब में। तो इसमें मेनली क्या होता है कि ये हमारे प्लेग जो होता है ना वो बिल्डअप हो जाता है, और इसमें मेनली क्या है, ये प्लेग जो हमारा है वो लिपिड्स का, cholesterol का, कैल्शियम और अदर सबस्टांस का क्या है कम मतलब मिश्रण होता है, ये आर्टरीज में हमारा इकट्ठा हो जाता है। इसके बाद इसकी वजह से क्या होगा, ये प्लेग जो हमारा इस तरह यहाँ जम जाता है, ये हमारा क्या करेगा, हमारी आर्टरीज को नैरो कर देगा। यानी कि अब देखो पास ही देखा जाए तो सिर्फ हमारी क्या इतनी और इतनी रह गई आर्टरी, तो ये आर्टरी हमारी क्या होगी नैरो पतली, और इसकी वजह से जो हमारा वेजो कंस्ट्रिक्शन हो जाएगी, मान लो यहाँ पे ब्लड वेसल हमारा प्रेशर बढ़ जाएगा, हाइपरटेंशन हो सकती है, हार्ट अटैक आ सकता है, और स्ट्रोक हमारा होता है कि अब इससे क्या होगा, ब्लड वॉल्यूम कम हो गया, ब्लड भाई ज़्यादा नहीं बह पा रहा कम जगह की वजह से, इससे हमारा जो ब्रेन है उसके पास अगर ब्लड पूरा नहीं पहुँचे तो स्ट्रोक आ सकता है, ब्रेन हमारा खराब हो सकता है। फिर fatty liver के बारे में बात करें तो ये हमारा एक हेपेटिक स्टीटोसिस होता है, और ये कंडीशन होती है जिसमें क्या होता है, हमारा जो लीवर है ना उसमें फैट एक्यूमुलेट हो जाता है ज़रूरत से ज़्यादा, यानी कि नॉर्मल से भी पाँच से दस परसेंट ज़्यादा लीवर के वेट से ज़्यादा हो जाता है, लीवर हमारा इस तरह फूला पूरा पूरा हो जाता है। और ये मेनली अल्कोहल ज़्यादा पीने की वजह से, हैवी ड्रिंकिंग, obesity, मोटापा ज़्यादा, हाइपरलिपिडेमिया और डायबिटीज़, इनकी वजह से हो सकता है। फिर बात करें लास्ट हम obesity के बारे में, तो ये एक हमारी अबनॉर्मल इंक्रीजमेंट होती है हमारी बॉडी वेट में, बॉडी ज़्यादा बढ़ जा रही है और ये ओवर ईटिंग को ज़्यादा खा रहा है, एक्सरसाइज वगैरह कम कर रहा है, उसकी वजह से हो सकता है। बाकी इनको चेक करने के लिए एक बीएमआई होती है, कभी कोई एक दो नंबर में डाल दी जैसे बॉडी मास इंडेक्स, और बीएमआई हमारी मेनली किलोग्राम पर मीटर स्क्वायर में देखी जाती है। ऊपर हम वेट रखेंगे, नीचे हाइट रखेंगे और इसको कैलकुलेट करके हम जो है अपने बीएमआई को निकाल सकते हैं, ठीक है। और मेंस में मेनली ट्वेंटी परसेंट तक एक्स्ट्रा वेट अगर हो जाए तब हम उसको मोटापा बोलेंगे obesity, और वुमेन्स में ट्वेंटी फाइव परसेंट हो जाए तब हम उसको जो है मोटापा बोलते हैं। तो ये था पूरा हमारा lipid metabolism के बारे में। चलिए तो अब हम समझते हैं अपने टॉपिक amino acid metabolism के बारे में। तो ये हमारा चैप्टर टू है और lipid metabolism वाला हमारा कंप्लीट हो गया है। जो भी टॉपिक इंपॉर्टेंट है सारे आपको मिल जाएंगे।
तो अगर इस चैप्टर में बात की जाए तो देखो इस चैप्टर में वैसे तो बहुत सारे टॉपिक हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा मेजर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारा आता है urea cycle वाला। यानी कि अगर आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठा के देखोगे यहाँ पे क्या write in details about urea cycle, उसके सिग्निफिकेंस हो गए और उसके डिसऑर्डर, ये सारे ही आपको यहाँ मिल जाएंगे। इसके बाद हमारी amino acid metabolism में तीन मेन रिएक्शंस आती हैं, Transamination, deamination and decarboxylation. तो ये तीनों ही आपको मिल जाएंगे। अगर ये एक साथ आती हैं तीनों तो आपका एक लॉन्ग क्वेश्चन बनता है पाँच सात नंबर में या फिर दस नंबर में, तो आप इन सबको लिख के आ जाओगे। और अगर शॉर्ट में दो नंबर तीन में ऐसे आता है तो फिर ये एक एक आ सकते हैं। इसमें Transamination सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा कुछ टॉपिक जैसे dopamine हो गया, tyrosine, इनके बारे में लिख देना, और hyperbilirubinemia क्या है तो इसके बारे में भी यहाँ बात होगी। तो ये कुछ टॉपिक हमारे amino acid metabolism में आते हैं, ये आपको इस वीडियो में अभी यहाँ पे सारा कुछ कंप्लीट मिल जाएगा। तो देखो हमने क्या देखा था कि जैसे हमारी ह्यूमन बॉडी है और हम कोई भी खाने पीना कुछ भी खाते हैं वो हमारी बॉडी में जाके कुछ इस तरह डिवाइड हो जाता है। जैसे कुछ पार्ट हमारा कार्बोहाइड्रेट्स होता है, कुछ लिपिड्स, कुछ अमीनो एसिड्स, कुछ प्रोटीन। आपने सुना होगा जैसे जिम वाले बंदों से कि भाई अब प्रोटीन ही प्रोटीन खाएंगे, कार्ब्स नहीं खाएंगे, फैट बढ़ता है ज़्यादा, को ये सारी बातें होती हैं। तो जब प्रोटीन हमारा होता है ना, ये प्रोटीन हमारा किन से मिलकर बना होता है, अमीनो एसिड से मिलकर बना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या बात करने वाले हैं, इन्हीं amino acid metabolism के बारे में। तो अगर थोड़े बहुत इनके बारे में बात करें तो देखो अमीनो एसिड्स मेनली क्या होते हैं, ये हमारे बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं। बिल्डिंग ब्लॉक मतलब क्या है, इनसे मिल मिलकर हमारी जो है प्रोटीन्स बनती है। तो amino acids are the building blocks for protein, यानी कि ये हमारे प्रोटीन बनाने में हमारी हेल्प करते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए तो देखो प्रोटीन को अगर हम ब्रेक डाउन करते हैं तो ये हमारे अमीनो एसिड फर्दर बना देते हैं, यानी कि अमीनो एसिड हम मिलकर बनाते हैं प्रोटीन को, और अगर प्रोटीन को तोड़ा जाए तो हमारे क्या अमीनो एसिड्स निकलते हैं। बाकी जो अमीनो एसिड्स है वो हमारे दो तरह के होते हैं, एक एसेंशियल एक नॉन एसेंशियल। ये आपने पहले भी पढ़ा होगा यूनिट वन में। तो एसेंशियल हमारे वो होते हैं जो हमारी बॉडी खुद से नहीं बनाती है, और जब बॉडी खुद से नहीं बनाती तो वो हमारे लिए ज़रूरी हो जाते हैं बाहर से लेना। तो उन एसिड को जो हम बाहर से लेते हैं वो हमारे एसेंशियल हो जाते हैं। और नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड्स कौन से होते हैं, जो हमारी बॉडी खुद बनाती है, तो हमें उनकी बाहर से ज़रूरत नहीं होती है। ये कुछ बेसिक इंट्रोडक्शन है जो आपको इसके बारे में लिखना पड़ेगा। इसके बाद अगर बात करें तो देखो अमीनो एसिड्स होता है ना, ये हमारा कैसे बना होता है, इसमें दो ग्रुप पाए जाते हैं। एक हमारा होता है ये अमीन ग्रुप एन एच टू वाला, और एक होता है कार्बोक्सिलिक एसिड वाला ग्रुप। क्योंकि भाई amino acid, amino acid, amino plus amine और एसिड मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड। ये मैंने आपको fatty acid में भी बताया था कि वहाँ भी कार्बोक्सिलिक एसिड होता है। यानी कि मेनली कोई भी हमारा ऑर्गेनिक सबस्टांस है तो उसमें मेनली हमारा यही वाला जो कंपाउंड है, आ, मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड वाला ही एसिड पाया जाता है। अब यहाँ पर अगर देखोगे तो एक जनरल स्ट्रक्चर अगर देखें तो यहाँ पे आप आर जोड़ दो, मतलब जितना भी आपको कार्बन चेन जोड़नी हो, ये सी एच हो गया और ये एन एच टू हो गया और ये सी डबल ओ एच हो गया, तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड हो गया, ये अमीन ग्रुप हो गया और ये कार्बन मतलब हो गया सिंपल, और इधर कार्बन की जो भी चेन आप जोड़ो जोड़ सकते हो। तो एक एग्जाम्पल हमारा किसका हो गया, एलेनिन का हो गया, जो हमारा एक बेसिक ही हमारा क्या होगा, अमीनो एसिड्स होता है। तो अमीनो एसिड्स के बारे में एक ब्रीफ इंट्रो आपको मिल गया, बाकी आप जो है फर्स्ट यूनिट में अच्छे से इसके बारे में देख सकते हो। इसके बाद अगर इसके metabolism के बारे में बात की जाए तो हमारी एक प्रोसेस होती है जिसमें क्या होता है, फर्स्टली अमीनो एसिड की सिंथेसिस होती है। अब ये सिंथेसिस के लिए दो तीन चीज़ें हो सकती हैं, एक तो ये है कि अगर हमारे प्रोटीन का ब्रेकडाउन होता है तब हमको amino acids मिलते हैं। दूसरे, हमारे जो डाइट होती है, यानी कि हम जो बाहर से खाना पीना खाते हैं उसी डाइट के थ्रू भी हमको जो है डायरेक्टली amino acid मिल जाते हैं। तो इस तरह हमारी बॉडी में amino acids आते हैं। सेकंड, अब इसका Catabolism होगा, तो यानी कि इससे क्या हम कर सकते हैं, तो मेनली क्या है कि ये यूज होते हैं in the synthesis of various protein, यानी कि जब amino acids आपस में मिल मिलकर क्या करते हैं, प्रोटीन्स फॉर्म करते हैं। और इसके अलावा कुछ नाइट्रोजीनियस कंपाउंड होते हैं, जैसे अमीन्स हो गए, पोरफायरिन हो गया या क्रेटिन हो गए, इन सबको हमारे amino acids फॉर्म करते हैं। ठीक है, अब यहाँ क्वेश्चन आता है कि भाई amino acid metabolism आप लोग पढ़ क्यों रहे हो, इसका मेन मोटिव क्या है। तो पूरी की पूरी जो हमारी amino acid metabolism है, इसका मेन काम होता है हमारी बॉडी से अमोनिया को बाहर करना। अब देखो हमारी बॉडी में क्या होता है ना, अमोनिया एक बहुत ही टॉक्सिक सब्सटेंस होता है, यानी कि थोड़ा सा डेंजरस होता है हमारी बॉडी के लिए। तो इस अमोनिया को बाहर करना हमारी बॉडी से बहुत ज़रूरी होता है। अब ये जो अमोनिया है ना, ये हमारा होता है, अगर इसको, ये तो भाई अमीन ग्रुप है, वैसे मेन होता है एन एच फोर पॉजिटिव, तो ये हमारा होता है अमोनिया। अब अमोनिया में मेन आपको दिख रहा होगा एन फॉर नाइट्रोजन, तो जितना भी जो नाइट्रोजनस कंपाउंड है वो भी हमारी बॉडी में अगर ज़्यादा है तो वो डेंजरस होता है। तो इसीलिए हमारी पूरी बॉडी का, मान लो ये हमारी बॉडी है, इसका जो भी डेंजरस वाला नाइट्रोजन वगैरह ऐसा कुछ भी पार्ट होता है वो सारा का सारा हमारा क्या है, अमोनिया के अंदर आ जाता है इस तरह से। और ये अमोनिया देन क्या करता है, ये अमोनिया हमारा urea cycle में जाके यूरिया में कन्वर्ट हो जाता है। और ये जो यूरिया है ये हमारा कहाँ चला जाता है, देन किडनी में चला जाएगा। और किडनी से हमारी क्या यूरिन वही बाहर निकलती है, डेली आप लोग करके आते हो, तो यूरिन के थ्रू ये हमारी बॉडी से क्या है, बाहर निकल जाता है। तो इसीलिए हमारी बॉडी का जो ये पूरा amino acid metabolism है ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारी पूरी की पूरी बॉडी से जो डेंजरस वाला टॉक्सिक वाला अमोनिया है उसको यूरिया बनाता है और यूरिया के थ्रू हमारी बॉडी से यूरिनेशन, यानी कि जो सुबह आप यूरिन वगैरह करते हो उसके थ्रू बाहर निकाल के आ जाता है। तो ये हमारे लिए इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो यहाँ पर जो हमारा ये अमोनिया होता है ना, जब यूरिया बनता है तो इसके लिए urea cycle की ज़रूरत पड़ती है, जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। लेकिन ये अमोनिया हमारा आया कैसे, क्योंकि हमारे पास तो amino acids है। तो इस अमोनिया को बाहर निकालने के लिए हमारे यहाँ पे दो प्रोसेस होती हैं, Transamination एंड deamination. जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि हमारे पास टोटल तीन रिएक्शंस होती हैं amino acid metabolism की, और एक हमारे पास होती है decarboxylation. इसमें मेनली क्या होता है कि हमारा सी ओ टू जो हमारा कार्बन डाइऑक्साइड है वो रिमूव होता है। देखो डी फॉर डिलीट करना, कार्बोक्सिलेशन मतलब कार्बोक्सी ग्रुप, जो हमारा सी ओ टू ग्रुप होता है उसके बारे में बात हो रही है। तो यहाँ पे सिंपली अगर हम बात करें तो तीन रिएक्शन हमारी किस तरह होंगी। ये मान लो हमारा amino acid है, यहाँ पे दिख रहा होगा। तो पहले जो हमारा होता है Transamination, इसमें क्या होता है ना, अमीनो एसिड मान लो ये हमारा है और इसके साथ में हम एक कीटो एसिड लेते हैं, कीटोनिक एसिड होता है। तो ये अमीनो एसिड क्या करेगा, इसका ये एन एच टू और इसका जो सी डबल वन ओ वाला कीटोन ग्रुप होता है ये आपस में एक्सचेंज हो जाते हैं। इसका अमीन उसमें पहुंच जाएगा, इसका कीटोन वाला इसमें पहुंच जाएगा। तो ये जो एक्सचेंज होता है यानी कि ट्रांसफर होता है, इसलिए इसका नाम क्या होता है, Transamination.
एमिनेशन मतलब अमीन ग्रुप का लेन देन करना और ट्रांस मतलब ट्रांसफर करना, तो इसलिए Transamination में अमीन ग्रुप हमारा एक्सचेंज हो जाता है। उसके बाद deamination आता है, तो यहाँ पे हमारा जो अमीन ग्रुप है वो हमारा रिमूव हो जाता है और रिमूव होकर ये in the form of ammonia, ammonia की फॉर्म में रिमूव होता है। यानी कि यहाँ पर इसको पहले एक्सचेंज किया, उसके बाद यहाँ पे इसको बाहर निकाल दिया और बाहर निकालने के बाद वो urea cycle में जाकर यूरिन के थ्रू बाहर निकल जाता है। और decarboxylation थोड़ा सा अलग में आता है और इसमें सी ओ टू हमारा बाहर निकलता है। तो अगर एक एक करके इनके बारे में बात करें तो जनरल रिएक्शन में तीन रिएक्शन आती हैं, Transamination, deamination and decarboxylation. अब जो Transamination है वो एक बायोकेमिकल प्रोसेस है जिसमें क्या हो रहा है कि जो हमारा Amino acid metabolism में मेनली Catabolism में आता है और इसमें मेनली क्या होता है, ट्रांसफर होता है हमारा अमीनो ग्रुप का from one amino acid to keto acid, यानी कि एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल्स में हमारा जो अमीन ग्रुप है उसका ट्रांसफर हो रहा है और with the help of enzyme transaminase. यहाँ पे देखो सब कनेक्टेड होता है, Transamination एंजाइम Transamination हो रहा है और ट्रांस मतलब अमीनो ग्रुप का ट्रांसफर हो रहा है, तो सारा कुछ हमारा कनेक्टेड ही है, आपको कुछ भी इतना लेन देन नहीं करना। उसके बाद ये मेन साइट हमारी लीवर में होता है और ये रिवर्सिबल होता है, यानी कि वापस भी ये आ सकता है, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है। अब ये होता कैसे है, इसका मैकेनिज्म अगर बात की जाए तो डायरेक्टली मैं आपको रिएक्शन से ही समझा देता हूँ। तो एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ पे Amino acid लिया है एलेनिन, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक एलेनिन लिया है और एक हमारा यहाँ पे साथ में चाहिए होता है हमको keto acid, alpha keto acid. तो अल्फा कीटो एसिड के लिए हमने यहाँ पे लिया है अल्फा कीटो ग्लूटारेट। अब इनका एक बार आप जो है स्ट्रक्चर देख लो, ये हमारा अमीन ग्रुप है, यहाँ पे C H three C H और सी डबल ओ एच है, तो यहाँ पे एच रिमूव हुआ है और यहाँ पे एक एच जुड़ा है, तो यहाँ पॉजिटिव साइन है या नेगेटिव साइन है, ये केवल ट्रांसफर के लिए मतलब ऐसा लिखा गया है। तो ये हमारा एक एलेनिन एक Amino acid है, ठीक है। अब यहाँ पे अल्फा कीटो ग्लूटरेट एसिड के बारे में लिखा जाए तो सी यहाँ पे ये पूरा का पूरा कीटोन ग्रुप होता है, इसलिए इसका नाम क्या है, कीटो ग्लूटरेट है, ठीक है। बाकी C H two C H two C double O है और सी डबल, यहाँ भी हमारे दो क्या है, यहाँ पे हमारे कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप यहाँ पे अटैच है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे सबसे पहले क्या करेगा, ये जो एलेनिन है ये हमारा यहाँ पे एक को फैक्टर इस्तेमाल होता है जिसका नाम क्या होता है, पायरिडॉक्सल फॉस्फेट, और इसको हम पीएलपी बोलते हैं और इसका ना काम बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेगा कि ये सबसे पहले ये जो हमारा है ये क्या करेगा, इस एलेनिन से इस एन एच थ्री ग्रुप को अपने अंदर ले लेता है, क्योंकि भाई डायरेक्टली नहीं जा सकता, तो ये क्या लेता है, अपने अंदर ले लेता है। और अपने अंदर लेने के बाद क्या करेगा, ये इस वाले जो ये Amino acid है इसको इस कीटो के पास पहुंचा देता है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद ये कीटो ग्रुप से ये सी ओ टू है इसको अपने पास लेगा और उसके बाद इसको क्या करेगा, यहाँ पे भेज देगा। तो इस तरह ये जो हमारा पी एल पी वाला को फैक्टर है ना, ये इस पूरे एक्सचेंज को कर रहा है। कैसे, ये पहले इससे एन एच थ्री लेगा, फिर इधर भेजेगा और इससे सी डबल वन ओ लेगा और उसको इधर भेजेगा। तो ऐसे अमीनो ग्रुप और ऐसे कीटो ग्रुप हमारे क्या है, आपस में एक्सचेंज होते हैं। अब एक्सचेंज होने के बाद बनता क्या है उसको बहुत जरूरी है। तो पहली बात, जब ये हमारा अमीनो ग्रुप ले लेता है तो ये खुद क्या होता है, डॉक्सामीन फॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाता है। देखो पायरिडॉक्सामीन, डॉक्सामीन मतलब यहाँ पे एक अमीन ग्रुप आ गया, फॉस्फेट, बाकी सब सेम है। तो उस टाइम पर क्या होगा, इसमें देखो एलेनिन में आप इसको हटा दो और इसकी जगह आप क्या है सी डबल ओ ओ यानी कि ये वाला कीटोन ग्रुप लगा दो। तो अब देखो क्या C H three, C H three कोई दिक्कत नहीं है, सी। अब यहाँ पे जब डबल बॉन्ड ओ लगेगा तो भाई यहाँ पे क्या एक एच रिमूव होना पड़ेगा, क्योंकि भाई कार्बन केवल चार को ही तो अटैच कर सकता है, एक दो तीन चार, तो इसलिए यहाँ पे सी ओ लगा, यहाँ से क्या हट गया और बाकी हमारा सेम है। तो देखोगे तो ये हमारा पूरा जो कंपाउंड बना है ना, ये एक्चुअल में क्या है, ये हमारा होता है पायरुवेट। क्या होता है हमारा, पायरुवेट होता है, ये बन गया। अब इसके बाद अगर इधर देखा जाए तो इधर से हमारा ये वाला रिमूव होगा और यहाँ पे क्या जुड़ेगा, हमारा एन एच थ्री ग्रुप जुड़ेगा। तो यहाँ पे देखो सी हमारा है, जब सी से हम यहाँ पे एक एन एच थ्री जोड़ेंगे तो एक बचेगी, तो यहाँ पे सी एच लग जाता है। तो देखो यहाँ पे क्या है, ये वाला जो सी डबल ओ था वो हमारा ये है, और यहाँ पे हमारे क्या लग गया एन एच थ्री, ये वाला ग्रुप लग गया। बाकी हमारा देखोगे C H two, C H two और सी ओ नेगेटिव, ये हमारा सेम है। तो अब यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पे हो गया अमीन ग्रुप और यहाँ पे हो गया कीटो ग्रुप। इसकी वजह से क्या होगा कि जो एलेनिन था इसने क्या बनाया, इसने बनाया एक कीटो एसिड नया वाला, और जो हमारे ये कीटो एसिड था इसने बनाया एक नया अमीनो एसिड। तो इस तरह ये आपस में एक दूसरे की फॉर्म को एक्सचेंज कर लेते हैं। जो हमारा अमीनो एसिड था वो कन्वर्ट हो जाएगा कीटो एसिड में, और जो कीटो एसिड है वो कन्वर्ट हो जाता है अमीनो एसिड में। और इसको परफॉर्म करने के लिए हमारे जो को फैक्टर होता है या को एंजाइम पीएलपी बोल सकते हैं, वो बहुत ही मेजर रोल प्ले कर रहा है, क्योंकि ये इनके अमीनो ग्रुप और इसको क्या कर रहा है, एक्सचेंज करवा रहा है। और इस पूरी रिएक्शन को कराने में हेल्प कौन करता है, ट्रांस एमिनेज एंजाइम, यानी कि यहाँ पे एंजाइम कौन सा लग रहा है, ट्रांस एमिनेज एंजाइम, जो इन सब की मदद कर रहा है। तो इस तरह ये पूरी रिएक्शन हमारी होती है Transamination वाली, जो आपको यहाँ समझ आ गई होगी, ठीक है। उसके अलावा ये एक डिग्रेडेशन पाथवे है जो हमारा इसेंशियल अमीनो एसिड को नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड में कन्वर्ट कर रहा है। अब इसेंशियल जो हमने बाहर से लिया जैसे एलेनिन हो गया, और नॉन मतलब इसेंशियल हमारा ग्लूटामेट है जो हमारी बॉडी के अंदर ऑलरेडी होता है, इसमें इसको कन्वर्ट करा है। तो ये पूरे हमारे जो पाथवे, ये हमारा पूरे साइकिल एक तरह से मान लो चलती रही है, ये घूमते रहेंगे, यहाँ से ये बनता रहेगा। तो ये हमारा पूरा होता है Transamination, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, ये अमीन ग्रुप हमारा यहाँ से यहाँ पे ट्रांसफर कर रहा है। अब देखो कोई भी चीज़ बेकार नहीं होती, मैंने आपको बताया ना Biochemistry में कैसे। अब देखो यहाँ पे एलेनिन से हमारा बना पायरुवेट। अब आपको अगर याद हो तो पायरुवेट हमारा क्या होता है, ग्लाइकोलिसिस साइकिल का सबसे लास्ट वाला वो होता है बायो प्रोडक्ट, और ये पायरुवेट क्या होता है, लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट होता है और फर्दर रेब साइकिल यानी कि सिट्रिक एसिड साइकिल में चला जाता है। और जब सिट्रिक एसिड साइकिल में चला जाएगा तो ये पायरुवेट क्या बनाएगा, ये बनाता है एनर्जी एटीपी जो हमारी बॉडी में काम आएंगी। तो यहाँ पर ये भी चीज़ बेकार नहीं हुई हमारी, ये क्या हुआ, पायरुवेट मतलब सिट्रिक एसिड साइकिल में चला के हमको एनर्जी दे रहा है। अब जो लैक्टिक एसिड है ये फर्दर हमारा लीवर में आ जाएगा, और लीवर में आने के बाद क्या करेगा, ये लैक्टिक एसिड फिर से क्या करेगा, ग्लूकोनियोजेनेसिस करेगा। यानी कि आपको अगर याद हो तो पायरुवेट जो हमारा था वो लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट होगा, और लैक्टिक एसिड के बाद वो फिर से हमारा ग्लूकोज में चला जाता है बाद में। तो इससे हमें फिर से जो है ग्लूकोज भी देखने को मिलता है। यानी कि भाई इतना ज़्यादा सुंदर सारा कुछ बना होता है कि सारी चीज़ हमारी यूज़ होती रहती है। तो ये पायरुवेट का यूज़ समझ गए। अब जो ग्लूटामेट है वो फर्दर हमारा आगे डी एमिनेशन वाली प्रोसेस में चला जाता है। यानी कि डी एमिनेशन हमारा डायरेक्टली नहीं होता, पहले Transamination होगा, एलेनिन से ये बनेगा हमारा न्यू अमीनो एसिड बनेगा, उसके बाद जाके हमारी यहाँ पे क्या होती है, deamination. अब deamination क्या होती है, तो एक प्रोसेस होती है जिसमें अमीनो ग्रुप हमारा रिमूव हो जाता है अमीनो एसिड से, और इसीलिए और जो अमीन अमोनिया की फॉर्म में बाहर जाता है जो हमारी बॉडी के लिए टॉक्सिक होता है, ठीक है। अब ये जो अमोनिया है वो बाद में urea cycle में मतलब टेक प्लेस करेगा और बाहर निकल जाएगा। अब जो ये deamination है ये दो टाइप से होता है, एक ऑक्सीडेटिव deamination होता है, एक नॉन ऑक्सीडेटिव deamination होता है। अब इसको समझते हैं। ऑक्सीडेटिव में क्या होता है, मेनली जो हमारा ग्लूटामेट जो हमने पहले बनाया था अपना Transamination में, उसमें क्या होता है वो हमारा अल्फा कीटोग्लूट्रेट में कन्वर्ट हो जाता है with the help of enzyme dehydrogenase. और उसके बाद क्या करेगा, उसके लिए हमें एनर्जी की यहाँ जरूरत भी थोड़ी सी पड़ती है, और उसके बाद क्या करेगा वो हमारे अमीनो ग्रुप को बाहर निकाल देता है और ये एज अ रिड्यूसिंग एजेंट काम करके इसको ऑक्सीडाइज कराता है। आप लोगों ने ये देखा होगा रिड्यूसिंग एजेंट ऑक्सीडाइज करवाता है, तो इस तरह ये चलता रहता है, ठीक है। बाकी ये रिवर्सिबल प्रोसेस है हमारा, इससे ये भी बनता रहता है, इससे ये भी बनता रहता है। और अगर आपको ये रिवर्सिबल ना पता हो तो अभी अभी हमने क्या देखा था, हमारा जो अल्फा कीटोग्लूट्रेट था वही तो हमारा यहाँ पे ग्लूटामेट बना रहा था। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो एल ग्लूटामेट है वो हमारा फिर से जो है अल्फा कीटोग्लूट्रेट में कन्वर्ट हो रहा है, यानी कि यहाँ से जो है इसमें ये वापस कन्वर्ट हो रहा है और कन्वर्ट होने के टाइम पे क्या करेगा वो इस वाले अमोनिया को रिमूव कर देता है, यानी कि सारा कुछ कनेक्टेड है। अगर आप थोड़ा सा ऐसे याद करोगे ना आपको बहुत ज़्यादा आसानी होगी। तो ऑक्सीडेटिव deamination में जो हमारा ग्लूटामेट है वो हमारा डीहाइड्रोजनेज एंजाइम की वजह से अल्फा कीटोग्लूट्रेट में कन्वर्ट हो जाता है और ये क्या करेगा हमारे अमोनिया ग्रुप को यहाँ से रिमूव कर देगा। और अमोनिया ग्रुप जब रिमूव हो जाएगा तो अमोनिया हमारा क्या होगा, फर्दर urea cycle में जाके यूरिनेशन के थ्रू हमारी बॉडी से बाहर चला जाएगा। अब अगर आपको याद हो तो अल्फा कीटोग्लूट्रेट भी हमारा क्या होता है, सिट्रिक एसिड साइकिल का एक पार्ट होता है, जहाँ पे आपको याद हो तो ये भी उसी के अंदर चला जाता है और वहाँ जाके ये एनर्जी वगैरह प्रोवाइड करेगा। तो ये चीज़ भी हमारी यहाँ पे वेस्ट नहीं हो रही है, जहाँ से आ रही है वहाँ से वापस भी चली जा रही है। तो ये हमारा होता है ऑक्सीडेटिव deamination. यहाँ सिर्फ और सिर्फ हमारा अमोनिया ग्रुप जो है वो रिमूव हो रहा है, ग्लूटामेट फिर से हमारा कीटोग्लूट्रेट में कन्वर्ट हो गया। अब लास्ट यहाँ पे एक और नॉन ऑक्सीडेटिव वाली deamination आती है, तो इसमें हमारा डिहाइड्रेटेजेज एंजाइम यूज होगा, ठीक है, वहाँ पे ये हो रहा था। और ये मेनली मानो जैसे हमारा सेरिन है, ये दूसरे हमारे amino एसिड है, ये डीहाइड्रोएलेनिन में कन्वर्ट हो जाएंगे और उसके बाद ये हमारे पायरुवेट में कन्वर्ट हो जाएंगे और यहाँ पे ये क्या करेंगे, अमोनिया ग्रुप को बाहर निकाल देंगे। अब ये जो पायरुवेट है ये फिर से हमारा कहाँ चला जाएगा, रैप साइकिल में चला जाएगा और जाके भाई एनर्जी वगैरह प्रोवाइड करेगा। तो कुछ भी यहाँ पे वही वेस्ट नहीं होता है। इसके बाद हमारा थर्ड स्टेप आता है decarboxylation. तो ये मेनली एक प्रोसेस होती है रिमूवल ऑफ सी ओ टू, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालने की। और इसमें amino एसिड में आपको बताया सी डबल ओ एच यानी कि कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप होता है, तो ये फर्दर क्या करेगा, हमारा अमीन ग्रुप को फॉर्म करेगा। अब इसके लिए एंजाइम लगता है डीकार्बोक्सिलेज और को एंजाइम लगता है पायरिडॉक्सल फॉस्फेट, यानी कि जो हमारा पी एल पी वाला था ना वो यहाँ पे भी काम करेगा। क्या होगा अब यहाँ पे, तो यहाँ पे ये मान लो हमारा amino एसिड है, यहाँ पे मैंने बताया ना ये सी एच है, नीचे एन एच टू होता है, यहाँ सी डबल ओ एच होता है और इधर कोई सा भी हमारा वो आर चेन यहाँ पे लग सकती है। उसके बाद यहाँ डी कार्बोक्सिलेज एंजाइम लगेगा और वो क्या करेगा, इस सी ओ टू को यहाँ से बाहर निकाल देगा। तो जैसे ही बाहर निकालेगा ये एच आके यहाँ जुड़ जाएगा, तो यहाँ आर है, यहाँ सी एच टू हो गया और यहाँ एन एच टू, तो ये हमारा एक अमीन ग्रुप बन जाता है और ये अमीन ग्रुप फर्दर आगे जाके amino एसिड में काम करेगा। तो इस तरह हमारी ये decarboxylation यहाँ पे प्रोसेस चलती है। तो ये सब हो गया। अब हम फाइनली समझते हैं urea cycle के बारे में, और इतना तो हमको पता लग गया कि urea cycle मेनली क्या है, जो हमारा deamination से अमोनिया ग्रुप निकला है, देन इसको हमें जो है बाहर निकालना पड़ेगा।
अब देखो ये कैसे काम आता है। तो पहली बात, जो urea cycle है इसको हम ऑर्निथिन साइकिल भी बोलते हैं। इसके अलावा ये हमारी एक साइक्लिक प्रोसेस होती है जो अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट करेगी और ये यूरिया हमारा यूरिन के तरफ बाहर निकल जाएगा। इसके अलावा जो हमारे एक्सेस में नाइट्रोजन होते हैं, जो मैंने आपको बताया नाइट्रोजन भी नुकसानदायक कर सकते हैं, तो जो भी नाइट्रोजन एक्सेस वाले हैं वो फर्दर हमारे क्या होंगे, अमोनिया में कन्वर्ट हो जाएंगे और ये अमोनिया हमारी यूरिया में कन्वर्ट होकर हमारी बॉडी से बाहर निकल जाएगी। तो इस तरह हमारी urea cycle जो है यहाँ पे कंटिन्यूस चलती रहती है। अब देखो यहाँ पे इसके जो है कुछ लैंग्वेज वगैरह स्टेप हैं जो आप यहाँ देख सकते हो, पर हम डायरेक्टली जो है अपने साइकिल को समझते हैं, देन आपको सारी कहानी समझ आ जाएगी। अब ये जो हमारी urea cycle है ये हमारी मेनली कहाँ पर होती है, तो ये पूरी की पूरी साइकिल हमारी लीवर में होती है। कहाँ पे होती है? लीवर में होती है। और लीवर में होने के बाद ये हमारी क्या करती है, देन लीवर के बाद हमारी किडनी में चली जाती है, जो यूरिया बन गया, और देन बाहर। चलो इसको डिटेल्स में ही समझते हैं। तो पहली बात, जो लीवर के हमारे सेल, कोई भी सेल्स है भाई, उसमें साइटोसोल माइटोकॉन्ड्रिया होता ही है। और ये मैंने आपको बता ही दिया कि मान लो कोई भी हमारा ये सेल है तो उसमें ढेर सारे हमारे ऑर्गन्स पाए जाते हैं, न्यूक्लियस हो गया, तो यहीं पर हमारे एक माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है, ठीक है। और जो बाकी का पूरा एरिया इसको हम साइटोसोल बोलते हैं। तो यहाँ पे जो हमारी मतलब ये पूरी साइकिल है ना लीवर सेल्स की, वो पहले आधी होती है इस माइटोकॉन्ड्रिया में और बाकी की हमारी होती है लीवर के पूरे के पूरे साइटोसोल में। अब ऐसा क्यों होता है? तो देखो इस पूरे साइकिल को करने के लिए हमारे टोटल पांच एंजाइम की जरूरत होती है। पहला हमारा है कार्बोमोइल फॉस्फेट सिंथेज वन, फिर हमारा यहाँ पे ट्रांस कार्बोमाइलेज है, फिर यहाँ पे सक्सीनेट सिंथेज है, फिर अर्जिनो सक्सीनेज है, फिर हमारा आर्जिनेज है। तो इन पांच में से ये जो दो एंजाइम है ये हमारे पाए जाते हैं लीवर सेल्स के माइटोकॉन्ड्रिया में। तो भाई ये वाला पार्ट हमारा माइटोकॉन्ड्रिया में ही होगा। और इसके बाद जो ये वाले पार्ट हैं तीन, ये हमारे पाए जाते हैं साइटोसोल में। और जो आर्जिनेज है ये ऐसा एंजाइम है जो सिर्फ हमारा लीवर में पाया जाता है और इसी वजह से जो urea cycle है वो हमारी सिर्फ और सिर्फ लीवर में ही होती है और कहीं नहीं होती, सिर्फ लीवर में ही हमारी होती है। अब देखो क्या होता है। तो अब अगर आपको याद हो हमने deamination में क्या किया था, अपने अमोनिया ग्रुप को बाहर निकाला था, और हमने decarboxylation में क्या किया था, अपने सी ओ टू ग्रुप को बाहर निकाला था। तो यहाँ पर क्या होता है कि अब ये जो हमारा अमोनिया है और कार्बोक्सिलिक एसिड यानी कि सी ओ टू है हमारा, कार्बन डाइऑक्साइड है, ये दोनों के दोनों क्या होते हैं, sorry carbon carbon dioxide C O two हमारा, ये दोनों के दोनों आपस में मिलते हैं, फ्यूज होते हैं, और आपस में मिलने के बाद ये बनाते हैं कार्बोमोइल फॉस्फेट। क्या बनाते हैं? कार्बोमोइल फॉस्फेट। और इसको ये बनाने के लिए हमारी दो एटीपी यहाँ पे कंज्यूम हो जाती है, क्योंकि भाई हमें जो है अब ये बुरी चीज़ एक तरह से टॉक्सिक है, इसको बॉडी से बाहर निकालना है। तो इसको बाहर निकालने के लिए क्या होता है ना, हमें एनर्जी की जरूरत पड़ती है। भाई काम करवा रहे हो तो देनी पड़ेगी, तो यहाँ हमें एनर्जी की जरूरत पड़ती है। तो दो एटीपी हमारी यूज हो जाती है और यहाँ पे एंजाइम लगता है हमारा कार्बोमोइल फॉस्फेट सिंथेज वन। और ये एंजाइम क्या करेगा, इस अमोनिया और कार्बोक्सिलिक सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड को कार्बोमोइल फॉस्फेट में कन्वर्ट कर देगा। तो ये पहला एंजाइम और ये पहला स्टेप हमारा हो गया। अब ये जो कार्बोमोइल फॉस्फेट है ये हमारा माइटोकॉन्ड्रिया में है और हमारा एक कंपाउंड होता है ऑर्निथिन। तो ये ऑर्निथिन हमारा किसमें होता है, साइटोसोल में होता है। तो लीवर के माइटोकॉन्ड्रिया में, लीवर के साइटोसोल में ये होता है। तो यहाँ से आएगा हमारा कार्बोमोइल फॉस्फेट और यहाँ से आता है हमारा ऑर्निथिन, और ये दोनों मिला के क्या करेंगे, हमारा एंजाइम ऑर्निथिन ट्रांस कार्बोमोइल जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया में, ये लाइन आपको दिख रही होगी, ये ऊपर माइटोकॉन्ड्रिया में, नीचे साइटोसोल। तो ये एंजाइम भी हमारा क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। तो इसी वजह से क्या करेगा, ये जो एंजाइम है ऑर्निथिन ट्रांस कार्बामोइलेज, ये हमारा कार्बामोइलेज है, तो ट्रांस कार्बामोइलेज ये क्या करेगा एंजाइम, इन दोनों को मिलाकर हमारा सिट्रुलिन में कन्वर्ट कर देगा। यानी कि अब हमारे पास जो है सिट्रुलिन यहाँ पे बन जाता है, और ये कहाँ बनना है, हमारे साइटोसोल में बनना है। सिंपल फंडा, कोई दिक्कत नहीं है हमारी। तो अब अगर आप देखोगे यहाँ पे, तो ये जो हमारा ऑर्निथिन है ना, ये लीवर के साइटोसोल से शुरू हो रहा है, तो इसीलिए इसका नाम हम ऑर्निथिन साइकिल भी बोलते हैं। तो अगर कहीं पे आपको ऑर्निथिन साइकिल मिल जाए तो भाई urea cycle ही होती है, कुछ कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर क्या हुआ, कार्बोल फॉस्फेट, ऑर्निथिन, इन दोनों ने मिलकर सिट्रुलिन बनाया with the help of enzyme ornithine transcarbamoylase. अब जैसे ही हमारा ये सिट्रुलिन बन गया, ये अगेन हमारा आगे जाके आर्जिनोसक्सीनेट बनाता है। क्या बनाता है, आर्जिनोसक्सीनेट। अब आर्जिनोसक्सीनेट बनाने के लिए हमारा एंजाइम लगता है आर्जिनोसक्सीनेट सिंथेज। क्या लगता है, आर्जिनोसक्सीनेट सिंथेज, मतलब बनाएगा ये इसको सिंथेज। अब इसके लिए भी हमें जो है दो एनर्जी की जरूरत पड़ती है, यानी कि यहाँ से हम जो है एटीपी को देंगे अपने, और एटीपी को देने के बाद हमारा एएमपी बाहर निकलेगा, यानी कि दो फॉस्फेट ग्रुप कम हुए, एडिनो ट्राईफॉस्फेट से एडिनो मोनोफॉस्फेट बना, तो इस चक्कर में हमारी दो एनर्जी यहाँ पे यूज हो जाती है। और यहाँ पे हमारा जो सिट्रुलिन है ना, ये आर्जिनोसक्सीनेट बनाता है with the help of synthase, लेकिन इसको एक और चीज़ चाहिए, क्या होती है, एस्पार्टेज। यानी कि यहाँ पे एस्पार्टेज और सिट्रुलिन दोनों क्या होते हैं, प्लस होते हैं, और दोनों प्लस होने के बाद क्या करते हैं, हमारे आर्जिनोसक्सीनेट बनाते हैं, और इसके लिए हमको दो एनर्जी की जरूरत पड़ती है, और साथ में हमारा एंजाइम लगता है सिंथेज वाला, तब जाके हमारा बनता है आर्जिनोसक्सीनेट। अब ये जो हमारा आर्जिनोसक्सीनेट बन गया, ये फर्दर आगे जाके क्या होता है, क्लीव होता है, यानी कि टूट जाता है, बिखर जाता है, और टूटेगा ये दो पार्ट्स में, और ये दो पार्ट्स में टूट कर क्या करता है, एक हमारे फ्यूमरेट को अलग कर देता है, और जब ये फ्यूमरेट हमारा अलग हो जाता है उसके बाद ये हमारा इधर बनाता है आर्जिनिन। क्या बनाता है हमारा, आर्जिनिन बनाता है, और आर्जिनिन बनाने के लिए हमारा कौन सा एंजाइम चाहिए, आर्जिनोसक्सीनेट चाहिए। यानी कि यहाँ पे आर्जिनोसक्सीनेट सिंथेस था, लेकिन यहाँ पे क्या है, आर्जिनोसक्सीनेट चाहिए। क्या चाहिए, आर्जिनोसक्सीनेट, और वो हमारा बनाता है आर्जिनिन को। अब जब ये हमारा आर्जिनिन बन जाता है, देन हमारा फिफ्थ एंजाइम चाहिए आर्जिनेज। अब ये एंजाइम मेनली क्या करता है ना, ये एंजाइम हमारा इस आर्जिनिन से क्या करेगा, यूरिया बनाता है, मेन जो बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये यूरिया हमारी क्या होती है, साइकिल से बाहर चली जाती है, क्योंकि भाई यूरिया वापस आ गया तो नुकसान है, क्योंकि भाई यूरिया तो डेंजरस हो गया ना, बेशक अमोनिया से बना है, थोड़ा सा कम डेंजरस है, लेकिन इसको ही तो बाहर निकालना है। तो आर्जिनिन क्या करेगा, आर्जिनेज एंजाइम की मदद से इस यूरिया को बाहर निकाल देगा और बाद में क्या बना देगा, ऑर्निथिन बना देता है। यानी कि यहाँ पे ये साइकिल इसलिए है क्योंकि ये पूरा मतलब साइकिल चलती जा रही है, सिट्रुलिन बना, आर्जिनोसक्सीनेट बना, आर्जिनिन बना, और इसने क्या किया, यूरिया को बाहर निकाल के वापस ऑर्निथिन में कन्वर्ट हो गया। देन ये ऑर्निथिन क्या करेगा, किसी दूसरे कार्बोमोइल फॉस्फेट से मिलकर यहाँ पे किसी दूसरे अमोनिया से जो ये बना होगा उसको उठाएगा और उसके साथ मिलकर सिट्रुलिन बनाएगा, फिर चलता रहेगा और बाद में यहाँ यूरिया में बाहर निकाल देगा, वापस चला जाएगा। तो इस तरह ये साइकिल हमारी चलती रहती है और यहाँ पे यूरिया हमारा यहाँ पे बन जाता है। अब ये जो यूरिया है ये हमारा ब्लड के थ्रू, यानी कि लीवर से जो हमारा ब्लड सर्कुलेशन होगी उसमें चला जाता है और ब्लड में बहते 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 हमारा किडनी में चला जाता है। और किडनी में जाने के बाद क्या होगा, हमारा एक्सक्रीट आउट यानी कि बॉडी से बाहर हो जाता है थ्रू यूरिन, यानी कि यूरिन के थ्रू हमारी बॉडी से बाहर हो जाता है। इस तरह हमारी urea cycle चलती है। बाकी मैं आपको अगर एक टिप्स बताऊं कि आपको ये इस तरह कैसे बनाना है, थोड़ा अच्छा लगे, तो पहले आप एक सर्कल बना लो पेंसिल से, और जब सर्कल बन जाएगा तो बस सिंपल आप यहाँ पे ये सब डायग्राम मतलब लिख दो कहाँ कहाँ लिखना है। उसके बाद उस पेंसिल से आप यहाँ पेन से थोड़ा कर दो और आपका डायग्राम बहुत अच्छा बन जाएगा। तो ये आपके लिए पूरी urea cycle हो गई। I hope आपको अच्छे से समझ आ गई होगी, बहुत ही शॉर्ट सिंपल है। और अगर इसको लिखना होगा, पहला क्या है, formation ऑफ कार्बोमाइल फॉस्फेट। ये कैसे बनेगा, तो हमारा अमोनिया कंडेंस करेगा CO2 के साथ मिक्स होगा, कार्बोमाइल फॉस्फेट बनाएगा, एंजाइम लगेगा सिंथेज वन, और इसमें दो एटीपी हमारे यूज हो जाएंगे। फिर सिट्रुलिन बनने के लिए हमारा ऑर्निथिन लेंगे साइटोसोल से, कार्बोमाइल फॉस्फेट लेंगे हम या माइटोकॉन्ड्रिया से, और ये दोनों हमारे एंजाइम ऑर्निथिन ट्रांस कार्बोमाइल जो हमारा इसमें था माइटोकॉन्ड्रिया में था, उसके साथ मिलकर सिट्रुलिन बना देंगे। फिर हमारा आर्जिनोसक्सिनेट बनेगा, इसमें सिट्रुलिन हमारा एस्पार्टेज के साथ मिलकर दो एटीपी का यूज़ करके आर्जिनोसक्सिनेट बनाता है, बन गया, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आर्जिनिन हमारा क्या करेगा, यहाँ पे फ्यूमरेट बाहर निकालेगा, आर्जिनिन बनेगा और सक्सिनेट बनेगा, और उसके बाद यहाँ पे यूरिया बनता है, तो आर्जिनिन हमारे यूरिया में कन्वर्ट हो जाता है और बका बचा हुआ हमारा ऑर्निथिन ऊपर चला जाता है, जो फिर से रेगुलेट हो जाएगा हमारा urea cycle में। उसके बाद जो यूरिया होगा वो हमारा ये लीवर में चला, उसके बाद यूरिया हमारा ब्लड के थ्रू किडनी में पहुंच जाएगा और किडनी में जाने के बाद हमारा यूरिन के थ्रू जो है बाहर निकल जाता है। तो ये थी पूरी urea cycle. अब अगर इसके significance यानी कि क्यों ज़रूरी थी बात करें तो अमोनिया डिटॉक्सिफिकेशन, डिटॉक्सिफिकेशन होता है किसी चीज़ को क्लियर करना, तो ये हमारे अमोनिया से हमारी बॉडी को बचाता है, अमोनिया को बाहर निकालता है। मेंटेनिंग नाइट्रोजन बैलेंस, अब अगर नाइट्रोजन ज़्यादा हो जाता है तो वो भी नुकसानदायक है, तो ये नाइट्रोजन हमारा अमोनिया में कन्वर्ट होता है और अमोनिया हमारी बॉडी से बाहर। फिर हमारा एनर्जी प्रोडक्शन, अब इसने ये तो ठीक है कि चार एनर्जी कंज्यूम की है, लेकिन इसके अलावा इसने फ्यूमरेट बनाया और ये फ्यूमरेट हमारा क्या करेगा, रेब साइकिल में चला जाएगा और रेब साइकिल में जाने के बाद हमारे एटीपी को जनरेट करेगा। तो ऐसा नहीं है कि कुछ भी वेस्ट है, इसमें भी हमारी थोड़ी बहुत एनर्जी जो है बन जाती है। तो अब अगर बात करें urea cycle के डिसऑर्डर्स के बारे में, तो देखो आपको क्या पता चला कि urea cycle में हमारे पांच तरह के एंजाइम होते हैं। तो अगर इन पांचों में से किसी भी एंजाइम की कमी हो जाती है तो हमारी urea cycle में डिसऑर्डर हो सकते हैं। पहला हमारा होता है सिट्रुलिनेमिया। अब इसमें क्या होता है, सिट्रुलिनेमिया बनाने के लिए हमको क्या चल रहा था, हमको ये बनाने के लिए यहाँ पे अगर इसके आगे ये एंजाइम कम हो जाता है, मान लो कौन सा, आर्जिनोसक्सिनेट सिंथेज, तो अगर ये एंजाइम कम हो जाता है तो भाई सिट्रुलिन हमारा फर्दर आगे इसमें कन्वर्ट नहीं हो पाएगा और उसकी वजह से क्या है, सिट्रुलिन का एक्यूमुलेशन यानी कि इकट्ठा होने लगेगा और जब एक्यूमुलेशन का इकट्ठा होने लगेगा तो इसी बीमारी को हम सिट्रुलिनेमिया बोल देते हैं। फिर हमारा आता है आर्जिनोसक्सिनिक एसिड्यूरिया। अब इसके लिए क्या है, जो हमारा आर्जिनोसक्सिनेट यहाँ पे सिंपल था वो हमारा आर्जिनिन में कन्वर्ट हो रहा था, तो इस केस में क्या है कि अगर हमारी आर्जिनोसक्सिनेज की डेफिनेशन हो जाती है, मतलब बीमारी सिंपल समझ लो उसके आगे वाला एंजाइम, तो अगर इसकी कमी हो जाती है तो भाई इसकी कमी की वजह से ये हमारा फर्दर आर्जिनिन और फ्यूमरेट में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा, और अगर ऐसा नहीं होगा तो आर्जिनोसक्सिनेट का एक्यूमुलेशन हो जाएगा और उसकी वजह से हमारी बॉडी में नुकसान होगा, उसको हम आर्जिनोसक्सिनिक एसिडूरिया बोलेंगे, यानी कि एक तरह से एसिड का formation मान लो। फिर हमारा आता है हाइपर आर्जिनीमिया। अब देखो आर्जिनीमिया ये हमारा आर्जिनिन था, अब ये आर्जिनिन हमारा फर्दर आर्जिनेज की मदद से ऑर्निथिन और यूरिया में कन्वर्ट होता है। तो अब अगर हमारी बॉडी में आर्जिनेज की कमी हो जाती है देन हमारी बॉडी में एक्यूमुलेशन हो जाती है यहाँ पे आर्जिनिन की, और आर्जिनिन की एक्यूमुलेशन हमारी हाइपर आर्जिनीमिया कर देती है। इसके बाद हमारी आती है hyper ammoniemia type one, hyper ammoniemia type two. पहले में क्या है, पहले में अगर हमारी फॉस्फेट सिंथेज एंजाइम की कमी हो जाती है, जो हमारा ये वाला था, तो इसकी कमी की वजह से क्या है कि हमारा ये वाला फॉर्म नहीं हो पाएगा और इसको हम पहली कंडीशन बोल देते हैं। सेकंड में क्या है हमारा, इसमें अगर हमारा ये ट्रांस कार्बोमाइल अगर इसकी कमी हो जाती है तो इसकी एक्यूमुलेशन हो जाएगी और इससे हमारी बॉडी में नुकसान हो सकता है। तो बस सबकी कमी के बेस पर आप उसका नाम याद कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमारे डिसऑर्डर्स हो गए। अब थोड़ी सी और बात करें कुछ अदर टॉपिक्स के बारे में, तो यहाँ पे देखो urea cycle मतलब मेन मेन हमारा पूरा इंपॉर्टेंट हो गया। तो अब थोड़ा सा हम किसके बारे में बात करेंगे, इन तीन टॉपिक के बारे में जो कभी दो नंबर वगैरह में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो पहला हमारा क्या है, हाइपर बिलीरुबिनिया। तो ये मेनली हमारी कंडीशन क्या होती है, हमारा जो ब्लड है उसमें जो ब्लू रिबन होता है, अब जो ब्लू रिबन होता है ना मेनली क्या होता है, जैसे हमारी आरबीसी होती है तो रेड ब्लड सेल, ये हमारा जब ब्रेक डाउन करेगा तो इसके थ्रू हमारा जो ब्लू रिबन है वो एक सब्सटेंस यहाँ पे बाहर निकलता है। तो अगर यहाँ पे क्या होता है, ये हमारा येलो कंपाउंड होता है, तो ये एक तरह से बाई प्रोडक्ट है और रेड ब्लड सेल्स की जब ब्रेकडाउन होती है तो अगर ये हमारी बॉडी में जरूरत से ज़्यादा हो जाता है, इसका लेवल बढ़ जाता है, देन ये हमारी बॉडी में हाइपर बिलीरुबिनिया करता है। और ये एक्चुअल में करता क्या है, ये हमारा एक येलो कलर का कंपाउंड होता है, इसकी वजह से अगर ये इकट्ठा हो जाता है तो हमारी बॉडी के कुछ पार्ट जैसे आंख हो गई, बॉडी हो गई, वो पीला पीला हो जाता है और उसी को हम क्या बोलते हैं, jaundice बोलते हैं। तो एक्चुअल में हाइपोबिलिरुबिनिया एक हमारा फैक्टर या फिर कॉज हो सकता है हमारे jaundice के लिए, यानी कि ये हमारी बॉडी में जाके jaundice कॉज करता है, क्योंकि ब्लू रिबन हमारा वो एंजाइम या कुछ बोल सकते हो जो हमारी बॉडी में जाके क्या करेगा, पिगमेंट एक तरह से है जो हमारी बॉडी में jaundice कॉज करता है, ठीक है। इसके अलावा अगर इसकी नॉर्मल रेंज के बारे में बात की जाए तो अगर ये दो तरह का होता है, अनकंजुगेटेड और कंजुगेटेड, इसके बारे में ज़्यादा मत देखो, ये डायरेक्ट वाला इनडायरेक्ट वाला है। तो कंजुगेटेड हमारा अनकंजुगेटेड जीरो से जीरो पॉइंट टू से जीरो पॉइंट एट तक होना चाहिए, कंजुगेटेड जीरो पॉइंट वन से जीरो पॉइंट सेवन तक, और नॉर्मल हमारा लगभग एक एम जी से ये कम होना चाहिए। तो ये हमारी नॉर्मल रेंज है। अगर इनसे ज़्यादा ये ब्लू रिबन हमारा होता है तो ये हमारी बॉडी में क्या करेगा, jaundice कॉज कर देगा। बाकी अगर आपको एक टॉपिक याद हो, Unit थर्ड इसी में है, Catabolism of heme. तो देखो हीम हमारे एक तरह से आरबीसी का पार्ट है, हीमोग्लोबिन, और अगर उसकी Catabolism करते हैं देन जाके हमारा ये ब्लू रिबन बनता है, यानी कि जो ब्लू रिबन है वो हमारा एक्चुअल में क्या है, बाई प्रोडक्ट है किसका, आरबीसी का, या हम बोल सकते हैं हीमोग्लोबिन हीम का होता है। और इन्हीं के ज़्यादा होने से हमारी बॉडी में जो है jaundice वगैरह हो सकता है, और इन्हीं की ज़्यादा कंडीशन को हम जो है हाइपर बिलीरुबिनेमिया बोलते हैं, ठीक है। अब ये क्यों हो सकता है, तो इसके पीछे तीन रीजन है, या हम बोल सकते हैं कि तीन तरह की हमारी jaundice यहाँ पे हो जाएगी। पहली हमारी होती है प्री हेपेटिक, इसको हम हीमोलाइटिक बोलते हैं, और हीमोलाइटिक का मतलब होता है हीमो मतलब हीमोग्लोबिन का, लाइटिक मतलब टूटना, कि यहाँ पर अगर हमारा ब्रेकडाउन हो रहा है जो आरबीसी का, वो अगर ज़्यादा हो जाता है जरूरत से ज़्यादा, तो भाई जरूरत से ज़्यादा ब्रेकडाउन होगा तो हमारे जो ब्लू रिबन है वो ज़्यादा यहाँ पे मतलब निकलेंगे, और वो हमारे ज़्यादा होंगे तो हाइपर बिलीरुबिनिया हमें कॉज करेंगे। और ये हमारा क्या करेगा, आल्सो ये जो हमारा लीवर होता है जैसे ही, तो लीवर अगर फेल हो जाता है इसको रिमूव करने के लिए, कि जो बिलीरुबिन है ना वो हमारा क्या होता है बाइल एसिड के थ्रू हमारे पेट में आ जाता है और वहाँ से देन ये रिमूव हो जाता है। तो कई बार होता है कि लीवर इसको रिमूव करने में फेल हो जाता है, तब भी हमें जो है प्री हेपेटिक हो सकती है। सेकंड हमारा आता है हेपेटिक, इसको हेपेटोसेलुलर बोलते हैं। इसमें क्या है, जो हमारा लीवर है उसका फंक्शन सही से काम नहीं कर रहा और इस चक्कर में वो क्या कर रहा है, जो हमारा ये है बिलीरुबिन है इसको ना तो मेटाबोलाइज कर पा रहा है ना ही बाहर निकाल पा रहा है, इसको बाहर भी नहीं निकाल पा रहा है, इसको मेटाबोलाइज भी नहीं कर पा रहा है, यानी कि इसको पचा नहीं पा रहा है। फिर हमारा आता है थर्ड पोस्ट हेपेटिक, इसको हम कोलेस्टेटिक बोलते हैं। और ये क्यों होता है, क्योंकि जो हमारा बाइल एसिड होता है आपको पता है, तो बाइल एसिड हमारा बाइल डक्ट के थ्रू जाता है हमारे पेट में। तो अगर उन डक्ट में यानी कि जो नलियों में जहाँ से ये बिलीरुबिन हमारा बहेगा, अगर उसमें कोई इंटरप्शन या उसमें कुछ खराबी हो, ब्लॉक कुछ भी हो जाते हैं, उस चक्कर में हमारे जो बिलीरुबिन है वो एक्सक्रीट आउट नहीं हो पाता बाहर, और इस चक्कर में वो गॉल स्टोन जो कभी कभी आपने सुना होगा ना, गॉल ब्लैडर जो हमारा होता है जहाँ से बाइल स्टोन बाइल एसिड निकलता है, वहाँ पे पथरी वगैरह पड़ जाती है, तो ये सब प्रॉब्लम हो सकती है। हमें ट्यूमर वगैरह भी हो सकता है, और पेनक्रियाटिक जो हमारा पेनक्रियाज है वहाँ भी कोई इन्फ्लामेशन वगैरह हो सकती है। तो ये तीन तरह के हमारे यहाँ पे बिलीरुबिन के टाइप या फिर jaundice के टाइप आप बोल सकते हो। अब छोटी सी बात और कर लो, अगर हम बात करें अपने dopamine, ये हमारा एक न्यूरोट्रांसमीटर है और एक हमारा एक हार्मोन भी होता है। और अगर आपको याद हो तो ये हमारे एक रिवर्ड पाथवे में काम करता है। मेनली क्या होता है ना, dopamine हमारा वही वाला हार्मोन है, जब हम कुछ भी ऐसा काम करते हैं इसमें हमें मज़ा आता है ना बहुत ज़्यादा, तो ये dopamine ही रिलीज़ होता है। और जब ये रिलीज़ होएगा तो हमें और ज़्यादा मज़ा आता है, हम भाई मोटिवेट होंगे, प्लीज़र फील करेंगे, और उस चक्कर में हम वो काम बार बार करना चाहेंगे। अब भाई पढ़ाई करते हुए तो हमें dopamine रिलीज़ नहीं होते हैं, कुछ भी गलत काम, गेम खेलेंगे, घूमने जाएंगे कहीं, तो उन चीज़ों में हमारे ये रिलीज़ होता है। इसी वजह से हम क्या करते हैं, जो गंदे काम है यानी कि जो हम ज़्यादा अच्छे से मतलब ज़्यादा मज़ा आता है वो हम ज़्यादा और करते हैं, क्योंकि dopamine हमारा और ज़्यादा वहाँ पर रिलीज़ होगा और हमको मोटिवेट करता है हम वो वाले काम करें, जैसे फ़ोन चलाने में, मूवी देखने में, ज़्यादा गंदा नहीं सोचना, ठीक है। इसके बाद ध्यान देखा जाए तो ये हमारे प्लीजरेबल एक्टिविटी है, उनके द्वारा रिलीज होगा, मोटिवेट करता है हमको ऐसे काम प्लीजर वाले करने के लिए। उसके अलावा ये हमारा attention, working memory, problem solving और रेगुलेशन ऑफ मूड, जो हमारा मूड अच्छा हो रहा है, ये सब हमारा dopamine ही क्या करता है, रेगुलेट करता है। फिर tyrosine के बारे में बात करें तो हमारे एक इंपॉर्टेंट amino acids है और ये मतलब सेलुलर फंक्शन, metabolism, सिग्नलिंग, इन सब में मेजर रोल प्ले करता है। उसके बाद ये नॉन इसेंशियल amino acids है और इसको बॉडी खुद बना सकती है, लेकिन ये हमारा डाइटरी प्रोटीन से भी हमको बहुत बार मिल जाता है। उसके बाद ये सिंथेसाइज कैसे होता है, तो हमारा जो phenylalanine है वो इस tyrosine को बनाएगा और इसके लिए एंजाइम लगता है हाइड्रोक्सिलेज, और यहाँ पे क्या होगा एन ए डी पी एस है ये, यानी कि यहाँ पे एक दो एनर्जी का भी यूज़ होता है और यहाँ पे एक बाई प्रोडक्ट भी लगता है, यहाँ पे हम एक तरह से बोल सकते हैं टेट्राहाइड्रोबायोप्टेरिन, ठीक है। तो ये हमारा पूरा का पूरा हो गया यूनिट थर्ड। तो इतनी बड़ी वीडियो के लिए बॉडी की पूरी जान निकल चुकी है, तो I hope आपको सारा कुछ समझ आ गया होगा। तो ये पूरी पीडीएफ भी आपको अपलोड कर दी जाएगी, आपको मिल जाएगी। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो, हमारी वेबसाइट carewell pharma dot in पर जाकर देख सकते हो। बाकी अब भी अगर आपको कोई डाउट्स है तो आप कमेंट करके भाई हमसे पूछ सकते हो। बाकी हम मिलते हैं बहुत नेक्स्ट यूनिट में। आप बताओ अगर इसी तरह आपको चाहिए तो हम ऐसे ही आपको प्रोवाइड करेंगे। और जिस जिसने पूरी वीडियो देखी वो भाई कमेंट करके जरूर बताना। बाकी इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। तब तक अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।